यकूजा गैंग एक जापानी गैंग है जो की सतार्मी शताबदी में बना था इसे बुरा पुमिन जनजाती के लोगों ने मिलकर बनाया था इसे जापानी की सबसे छोटी जातियों में से एक माना जाता था इनके साथ बहुत बुरा वैभार होता था लोग इने अपनाते नहीं थे और नीचा दिखाते थे इनके पास कोई काम नहीं था और इनकी अंदेखी भी होती थी ऐसे में इन लोगों ने चोरी, डकैती और जुए जैसे काले धंदे अपना लिये ये जनजाती भी दो हिस्सों में मटी थी बकूटो और टेकिया टेकिया वर्ग के लोग चोरी, डकैती से मिले समान को बाजार में बेचती अगरते थे वहीं बकूटो जुए के धंदे चला रहे हैं ये लोग धीरे धीरे पूरे जापान में फेमस होने लगे और इनके सदस्यों के संख्या भी बढ़ने लगे आगे चलकर ये ये कूजा के नाम से पहचाने जाने लगे ये जापान गे संघटित क्राइम सिंडिकेट है यकूजा गैंग के लोगों पर जापानी सरकार की नजर तो पड़ी मगर उन्हें रोकने के लिए कुछ खास किया नहीं गया ऐसे में उनकी हिमत बड़ी और वो फिर चोरी डकैती की तक नहीं रुके वो ब्लाक मेलिंग, अवेध, निर्मान, प्रॉपर्टी डीलिंग, किड्नापिंग और वैश्य वृती जैसे गैर कानूनी कामों में भी अपनी जगा बनाने लगे इस तरह यकूजा जापान का सबसे खतरनाक कैंग बन गया प्रथम विश्व यूद के वक्त इस गैंग के सदस्यों की संख्या करीब दो लाख तक पहुँच गए थी जैपान सरकार ने खुद 2007 में बताया था कि बहां और दूसरे देशों में कुल 102,000 व्यकूजा मेंबर अक्तिवेट थी ये सभी 25 सुल अलग अलग परिवार से सब्बंद रखने हैं बगर ओयब उनको जहां बड़ा गिलास भर कर दिया जाता है वही कोबुन को गिलास में फोड़ी ही शराप दी जाते हैं ऐसा इसलिए कि ड्रिंक में आपका ओधा पता चलता है ड्रिंक ज्यादा मतलब स्टेटस में बड़ा अलग इस गैंग के बहुत से नियम है जो इसे बेहद खतरना हमना दे हैं अगर किसी गैंग मेंबर ने कोई गलती की या दूसरे सदस्थे के साथ गलत में अभार किया और ऐसे ही एक गैंग्स्टर की कहानी लेकर आ रहे हैं विजे किरंगंदूर अपनी अगली फिल्म केजी एफ क्री में जिसमें एक गैंग्स्टर गोल्ड की इन्लीगल स्मगलिंग करके एक बहुत बड़ा स्कारोबार ख़ड़ा जब भी भात अंदर वर्ड ही आदी है तो उसमें दाउद इबराहिम का नाम हमेशा आता है दाउद इबराहिम एक ऐसा नाम है जिसके कहने से ही मुंबई का कमिशनर तक बदल गया जाता है दाउद इबराहिम कासकर का जन्म 26 दिसंबर 1955 को महराष्ट के रतनागिरी में हुआ था दाउद इबराहिम के माता पिता बह कौहल की आदत लग गई जिस वज़ा से जब उसे इस काम के लिए घर से पैसे मिलने बंद हो गए तो वो चोरी, लूट और ड्रग सप्लाई जैसे क्राइम्स को अंजाम देने लगा दाउद का कभी भी पढ़ाई में मन नहीं लगा, उसने अपनी बुरी आदतों की वज़ा से अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ी दाउद इब्राहिम ने अपना बच्पन करीम लाला, हाजी मस्तान जैसे डॉन को देख कर गुजारा दाउद क्योंकि इन लोगों से प्रभावित हा, इसी वज़ा से वो आगे जाकर करीम लाला के ग्रुप में शामिल हो गया, लेकिन उसके बाद दाउद ने अपने भाई के साथ मिलकर अपनी अलग ग्यांग बना ली उनने सवसी तक दाउद ने अपना नाम मुंबई के अंडर वर्ड की दुनिया में सबसे उपर बनाय रखा इसी वज़ा से दाउद की पहुँच अब बॉलिवुड इंडस्ट्री से लेकर गैंबलिंग के दुनिया तक पहुँच गई थी दाउद का आतंक असी दशक में इतना बढ़ गया था कि वो अब लोगों को धमका कर फिरौती लेने लगा था मुंबई पुलिस उसे पकड़ने के पीछे काफी दिनों से थी लेकिन वो उन्हें चक्मा देकर दुबई भाग गया इसी दौरान उसकी मुलाकात दूसरे डौन से हुई जिसका नाम छोटे राजन था दोनों ने मिलकर भारत के बाहर से क्राइम को अंजाम दिया दाउद विदेश में बैठकर कई आतंक समू और अपनी गैंग की मदद से भारत में कई क्राइम को अंजाम देता रहा 12 मार्च 1993 को मुंबई में कई जगा भारी बॉम धमाके हुए अलकि इस धमाके के बाद छोटे राजन और दाउद की दोस्ती में दरार पड़ गई और दोनों की दोस्ती भारी दुश्मनी में बदल गई जिसके बाद दोनों अलग हो गई वहीं समय समय पर भारत में दाउद को लाने की मांग उठती रहती है और इस वज़ा से भारत पाकिस्तान पे प्रेशर बनाता रहा लेकिन दाउद भी अपने ठीकाने को लगतार बदलता रहा जिस वज़ा से वो आज तक भारत की पकड में नहीं आ पाया दाउद ने कई बार अपने नाम और पैचान बन्दे हैं और इसके बाद क्राइम को अंजाम दिया है दाउद को लेकर कहा जाता है कि वो पुलिस से बचने के लिए कई बार अपने चेहरे की सर्जरी भी करवा चुका है दाउद के पास चार पासपोर्ट हैं कहा जाता है कि दाउद की पकड़ आतंकी ग्रुप लशकर-ए-ताइबां से भी है इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि दाउद आतंकी और सामा बिन लादेन को भी जानता था 2003 में दाउद को इंडिया और यूएस से द्वारा एक ग्लोबल टेररिस्ट अनाउंस कर दिया गया है तो दर्शको ये थी भारत के मोस्ट वॉंटेड डॉन दाउद इब्राहिम की कहानी ऐसी और कहानियां जानने के लिए देखते रही है हमारे चानल पॉलिग्राद स्टूडियों को लेकर कहा जा रहा है कि रोकी इस बार ना अमेरिका करूप कर सकता है जहां पे उसकी मदद अमेरिकन माफिया करेंगे तो आखिर किस तरह का किरदार होगा इस अमेरिकन माफिया का आये जानते हैं एल्सवर्थ रेमेंट बंपी जॉनसन का जनम 31st October 1905 ओ अमेरिका के साउथ के रिलेना के चार्ल्स्टन में एक ब्लाक फैमिली में हुआ था जब जॉनसन दस साल का था तो उसके बड़े भाई विली पे एक वाइट आदमी की हत्या करने का आरोप लगा था बंपी के माता पिता को डर था कि कहीं मॉब लिंच ना हो जाए इस वजह से ना उन्होंने अपना घर गिरवी रख दिया ताकि वो पैसा जमा कर सके और विली को सुरक्षित उसके रिलेटिफ के यहां नौर्थ कैरोलीना में छोड़ सके जॉनसन को बंपी नाम उसके सर के पीछे मौजूद एक बंप की वजह से मिला था । जैसे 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 जॉनसन बड़ा हो रहा था वैसे वैसे ना उसके माता-पिता जॉनसन के टेंपर को लेकर काफी परिशान थे। इस लosa अनियंत्रित नोक隧 करने लगा था यह वही वग था जब गैंस्टर विल्यम हेवेट ने जॉन्सन को नोटिस किया जिसके बाद जॉन्सन ने विल्यम के लिए ना काम करना शुरू कर दिया और अपने क्राइम के करियर की शुरुवात सी जॉन्सन नमबर यानी की लॉट्री गेम की कुईन कहे जाने वाली सेंट क्लेर का सहयोगी था 1930 में जॉन्सन क्लेर का मेंन लेटिनेंट बन गया सेंट क्लेर और जॉन्सन का मकसद था कि वो नियू यॉर्क मॉप्ट्र डच शुल्स के खिलाफ युद की शुरुआत करे इस लड़ाई में 40 लोगों के मडर के अलावा कई लोगों की कितनापिंग भी हुई वही कुछ ही वक्त में जॉन्सन के लिए ना एक सौदे के साथ डच की टीम ये लड़ाई हार गई इस लड़ाई में जॉन्सन ने डच की हत्या कर दी थी जॉन्सन ने उस दुरान अपना गैंबलिंग का भी धंदा बनाय रखा था जॉन्सन अब अफ्रिकन अमेरिकन कम्यूनिटी में फेमस हो गया था और लोग ना उसका सम्मान करने लगे थे 1952 में जॉन्सन की आक्टिविटी अमेरिका की मागजिम जेट के सेलिब्रिटी सेक्शन में प्रकाशित हुई किरो इनकी समगलिंग करने की वज़ा से जॉन्सन को उसकी साल 15 साल की जेल की सजा सनाई गई दो साल बात जेट के क्राइम सेक्शन के कॉलम में जॉन्सन को लेकर एक खबर प्रकाशित हुई कि जॉन्सन अब आगे की अपनी जिंदगी ना जेल में बिताएगा जॉन्सन ने सान फिंसिस्को की अलकाट्रास जेल में अपनी सजा पूरी थी हाला कि 1963 में जॉन्सन जेल से पिरोल पे रिहा हो गया जब जॉन्सन रिहा हुआ तो उसका स्वागत करने के लिए ना लोगों की परेट खड़ी थी जॉन्सन अपनी जिंदगी में 40 से ज्यादा बार अरेस्ट हुआ था और करीब दो बार उसे नार्कॉटिक्स की तरफ से जेल की सजा मिली थी जॉन्सन जब हाट अटाक से मरा तब उसके उपर ना ड्रॉक्स को लेकर कई चार्जेस लगे हुए थे जॉन्सन की मौत 62 साल की उम्र में 7 जुलाई 1968 को हुई तो ये थी माफिया बंपी जॉन्सन की कहानी इस तरह के क्राइम बॉस को हम KGF चाप्टर 3 में देख सकते हैं आज के लिए बस इतना ही अब मैं पुर्णमा लेती हूँ आप सभी से अलविदा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेर करें साथ ही सब्स्राइब करना ना भूलें बॉलिग्राज स्टूडियो इसको दाओद इबराहीम को कौन नहीं जानता हूँ दाओद इबराहीम एक एसा आदमी है जिसके ओपर ना जाने कितनी ही बॉलिवुड फिल्म ही बन चुकी है और उसके पीछे पूरी दुन्या की पुलिस पड़ी भी जाहूं उसको कई बार देखा गया है और उसके बारे में ह हर एक आदमी को एक बहुत बड़ा क्रिमिनल माना जाता है लेकिन अगर उनके साथियों के किसी एक लेडी गैंग्स्टर का नाम सामने आता है तो वो है रेश्मा रेश्मा मेमो एक ऐसी लेडी गैंग्स्टर के तोर पर मशूर हुई जिसे अलगले क्राइम के लिए जाना ये कपल दरहसल 1993 के सबसे बड़े और सबसे खदरनाग बॉम ब्लास्ट के पीछे प्राइम सस्पेक्ट के तौर पर भी जाने जाते है रेश्मा मेमो अपने खौफ के लिए पूरे मुंबई में मशूर थी और ब्लाक फ्राइडे जैसे खदरनाग टेरिस अक्टिविटी के पीछे भी दरहसल रेश्मा मेमोन ही थी उसका खौफ और उसका कहर इतना जादा था कि मुंबाई पुलिस ने दरहसल उसके बारे में किसी को information देने के लिए 25,000 का cash price रखा था लेकिन इसके बाद भी बहुत कम लोग रेश्मा मेमोन के बारे में जानकारी देने के लिए पुलिस पकड़ नहीं पाई है और उसका अलब प्लान क्या है ये कोई नहीं जानता है ऐसे बड़े और मशूर गैंग्स्टेर की कहानियों में रेश्मा महमून सबसे हट कर सामने आती है क्योंकि इसके बारे में मुंबाई पुलिस अभी तक बहुत कम जानती है तो क्या लगता है आपको क्या KGF Chapter 3 में हमें किसी ऐसे ही गैंग्स्टेर की बारे में देखने को मिलेगा ऐसे कहानियां हमें बहुत देखने को मिलती है और इस फिल्म के लिए लोगों के बीच भारी excitement और जोच देखने को मिल रहा था अब ये फिल्म जब भी थेटर्स में आएगी क्या धमाका होगा ये तो फिल्म के रिलीस होने के बाद ही पता चलेगा अब हम तो इस फिल्म को देखने के लिए काफी excited है और आप 1993 में हुए मुंबई बहुन कमाके का दोशी याकूब मेमन को 2015 में फार्सी की सजा सुनाई गई थी याकूब मेमन का जनल 30 चुलाई 1962 को मुंबई में हुआ था वो अबदल रजाक मेमन के 6 बेटों में से 30 था याकूब अपने पूरे परिवार में से सबसे ज़्यादा पड़ा लिखा था याकूब इंग्लिश मीजन के स्कूल से पास हुआ और हायर स्टडीज के लिए बी कॉम की दिग्री खासिल की बाद में वो 1990 में Chartered Accountant यानी PCA बन गया 1991 में याकूब ने अपने बच्पन के दोस्त चेतन महता संग महता और मेमन असोशेट्स की शुरुआत की ये कंपनी असल में Chartered Accountancy फोर्म थी हाला की दोस्त के अलग हो जाने के एट साल बाद याकूब ने अपनी खुद की फोर्म ए आर एंड संस खुली जो की उसके पता के नाम पे थी ये कंपनी इतनी सफल रही कि याकूब को Best Chartered Accountant of the Year का अवाज मेमन कम्यूनिटी द्वारा मिला जर्दी याकूब ने अपनी कंपनी तेजराख इंटरनाशनल की शुरुआत की जो की पोर्शन गल्फ में और मिडल इस्ट में मीट के प्रड़क्स की एक्सपोर्ट में शामिल थी एक आंटिपेनियोर के तोर पर मिली सफलता के बाद याकूब ने माहिन दरगा के पास स्थित एक बिल्दिंग के 6 फ्लाट्स में इंवेस्ट किया याकूब अपने भाई टाइगर मिमन और डाउद को फानांचिल इजिस्ट करता था 1993 में पूरी मुंबई धमाके से हिल गई थी इस धमाके में 257 लोगों की जाने गई थी चबकि 700 से भी अधित लोग इस धमाके लिवचा से खाय हुए थी इस धमाके का में माक्स्टमाइड गाउद इब्राहिम और याकूब मिमन का भाई टाइगर मिमन था इस धमाके के बाद जहां टाइगर देश छोड़के पाकिस्तान भागया था बहीं दूसरी और पुलिस ने 1994 में याकूब को पूरे परिवार के साथ धिरुफदार कर लिया था याकूब के खिलाफ हमले में मदद करने और उपसाने के लिए केस पाई की गई याकूब कर दोश्यों के लिए फ्लाइट की टिकेट बुप कराना हमले में शामिल होने वाली गाड़ियों का इंतिजाम करना चैसे आरोप लगे याकूब के द्वारा की गई गया की एक्टिनिल के बावजूद कोट ने उसे 2007 में फांसी की सजा सुनाई याकूब को इस खटना के 22 साल बाद यानि की 30 सुलाई 2015 को फांसी की सजा सुनाई दी गई याकूब को जिस दिन फांसी दी गई उसे दिन उसका चैनल दिन बिठा तो ये कहानी की 1993 के मुंबई हमले के आरोपी याकूब लिमन की हमें एक से बड़े एक माफिया हुए है लेकिन पाबलो एसकोबार जैसा कोई नहीं पाबलो एसकोबार पूरी दुनिया में किंग ओफ कोकेन के नाम से उख्यात पाबलो इतना शातेर और खतरनाक था कि दूसरे खुंखार तसकर भी उसको हफता देते थे इतना ही नहीं दुश्मनों ने पाबलो को मारने के लिए 16 अरब रुपे खर्च कर डाले थे पाबलो ने 1970 के दशक में कोकेन के कारोबार में कदम रखा था इस दौरान उसने अन्ये माफियाओं के साथ मिलकर मेडलिन काटलेल बन दार थे इतने बड़े अवैद धंदे के कारण एसको बार के काफी दुश्मन भी थे पाबलो को मरवाने के लिए उसके दुश्मनों ने करीब 16 अरब रुपे खर्च कर डा लेकिन उन्हें कोई सफलता नहीं में सबी पाबलो एसको बार के कारोबार में जिस किसी ने भी ट साइट तक कोड़वा दिया था इतना ही नहीं कॉलंबिया का राष्ट्रपती बनने के लिए उसने सुप्रीम कोट तक को बम से उड़ा दिया था बताया जाता है कि पाबलो ने करीब 4000 लों की हत्या करवाई थी जिसमें करीब 209 और 1000 पुलिस पत्रकार और सरकारी अधिकार शामिल थे पाबलो इसको कार के बारे में का जाता है कि उसने ड्रग्स के धंदे में इतना पैसा कमा लिया था कि उसकी पूरी कमाई का 10 फीसदी हिस्से को तो यूं चूहे ही कुतर गए थी फिर उन्हें दीमक लग गई थी एसको बार्द के पास इतना कैश था कि वो हर मही इने करीब धाई हजार अमेरिकी डॉलर तो सिर्फ रबर बैंड पर ही खर्च कर देता था पाबलो की ताकत का अंताजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उसने कॉलंबियाई सरकार पर दबाव बनाकर अपने लिए खुद ही खास जेल तयार कराई थी इस दोरान उसने शर् पाबलो ने अमेरिका के सामने कॉलंबिया के पूरे कर्ज को उतारने की पेशकश तक कर दी थी बदले में उसने प्रत्यरपन कानून में बदलाव की मांग भी थी पाबलो को 44 साल की उमर में गोली मार दी गई थी लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि उसने खुद को गोली मार थी क्योंकि वो किसी भी कीमत पर अमेरिका की जेल में नहीं जाना चाता था और ऐसी ही एक गैंग्स्टर की कहानी लेकर आ रहे हैं विजक करिंग गुंदूर अपनी अगली फिल्म केजी एफ 3 में जिसमें एक गैंग्स्टर गोल्ड की illegal smuggling करके एक बहुत बड़ा कारोबार स्वागत है अब सभी का हमारी आज की इस वीडियो में ये कहानी है दोसको ज्रॉमनी के नामी गैंग्स्टर कालोज लेदर की 1949 में जन्में कालोज लेदर के पिता एक इंजिनियर थे और उसके मां हाउस वाइफ थी कालोज के तीन भाई भी थे अच्छी फामिली से बिलॉ जूद लेदर बुरी संगत में पढ़ जाता है और यहीं से वो अफराद की दुनिया में अपना पहला कदम रखता है लेदर ने कार्स को चोरी करना और उन्हें बेचना शुरू कर दिया इसके साथ ही वो अमेरिका और कैनड़ा के बीच चोरी की कार्स की तसकरी भी और वहीं जेल में वो जैंग नाम के एक लड़के को अपना पार्टर बना लेता है जेल में रहते हुए लेदर ने कुपीन बिजनस के बारे में ज्यादा जानकारी प्राप कर ली जो उसके लिए उपयोगी हो सकती है इसके साथ ही वो मनी लॉंडरिंग और तसकरी के बारे में भी इन्फरमीशन निकालता था लेदर और जैंग ने ज्रेल जिर्या होते ही नशीली दवाओं की तसकरी का एक छोटा साथ धन्दा शुरू कर दिया इसके लिए उन्होंने दो अमेरिकन लड़कियों को हायर किया जो उनके लिए कोकेन को एक जगा से दूसरी जगार ट अब प्लेन की हैं से वो दूट दूट तक आसानी से कोकेन को ट्रांसफर कर पा रहे थे इसे उन्हें फाइनाचिल प्रॉफिट तो हो ही रहा था साथ उनका कॉलम्डियन सप्लायर के साथ प्रस्ट भी बन रहा था और अमेरिका में उनके कोकेन बिजनेस को लेकर अच्छा खासा नाम हो गया था 1970 के दशक में लॉस एंचलेस, लास वेगास, न्यू यॉक, मायामी जैसे और भी कई शहरों के लोग ड्रक्स को एक नेसेसिटी की तरह लेरे लगे थे और इसलिए कोकेन की मांग और भी बढ़ गई थी तो समय बाद आपसी रंजशों के चलते ही लेडर और जैंक अलग-अलग हो जाते हैं लेकिन इसके बावजूद हो अपना बिजनेस जारी रखता है और दूर दूर तक कोकेन की स्मगलिंग करता है 1970 के एंड तर यूएस में जतनी ज़्यादा कोकेन की डिवान भी उतने ज़्यादा सप्लायर्स भी थे इसलिए हर एक सप्लायर्स ने अपनी अपनी टेरिटरी मार्क कर ली थी 1978 में लेदर को सबसे बड़ी अचीवमेंट मिलती है तो लेदर तो बहमास के एक आइलेंड के बारे में पता चलता है इस आइलेंड पर वो अपने कोकेन की सप्लाय करने लगता है साथ ही उसके प्लेन की लांडिंग के लिए भी वहां पे अच्छी खासी जगह थी इसके बाद उसके लिए ये बिजनिस और भी ज्यादा आसान हो जाता है वो कोकेन को इसली ट्रांसपोर्ट करना था और देखते ही देखते वो एक बिलिनियर बन जाता है कुछ समय बाद वो कोकेन के बिजनिस के राजा एसकोबार के साथ मिलकर extradition के खिलाफ campaign करने लगता है उसके बाद वो national latino movement शुरू करते हैं जिससे उन्हें तीन congressional seats मिलती है जिसमें से एक तो Escobar को ही मिलती है लेकिन 1984 में कॉलंबिया के justice minister की हत्या हो जाती है और ये हत्या Escobar के ही एक आदमी के हातों होती है जिसके बाद Escobar को Congress से हटाने की इत बाते शुरू हो जाती है जिससे की Escobar का President बने का सपना भी तूप जाता है साथ इस घटना से आप कोकेन के business पर भी असर पढ़ने वाला था कॉलंबिया ने President ने extradition के लिए हर एक individual की list मगाई थी और जिसमें Leather का नाम भी शुबार होता है सरकार Leather के सभी bank accounts को seal कर लेती है और वो billionaire से सीधा आ जाता है बैंक रप्ट वाली list में जिया दोस्तों, पुलिस से बचने के लिए Leather जंगलों में छुप जाता है जहां उसकी खाने पीने के विवस्ता इसको बार ही कराता है लेकिन Leather को वहां कुछ health issues होते हैं जिसके बाद medical help के लिए इसको बाद उसे वापस बुला लेता है कॉलंबिया में Leather का इलाग चलता है लेकिन पुलिस को इस बारे में पता चल जाता है और वो उसे arrest कर लेती है जिसके बाद उसके ऊपर cases चलने लगते हैं Leather को उम्र केर की सजा हो जाती है लेकिन 1992 में उसकी सजा 55 सार की केर की हो जाती है जिसके बदले में वो सरकार को US में चल रहे drug dealers के बारे में information देता है 2018 में Leather को cancer के शिकारत होती है और 2020 में खालाग ज्यादा खराब होने पर कोलंबिया सरकार उसे जेल से रहा कर देती है अब उसका जेल से बाहर ही इलाग चल रहा है तो यह दी कोलंबिया के एक drug dealer की कहानी और ऐसे एक mafia की कहानी पर बेस्डोने वाली आने वाली फिल KGF 3 भी आपको कैसी लगे एक कहानी हमें comment करकर ज़रूर बताए साथ ही साथ अगर यह बीचे पसंद आई हो तो इसे like कर दीजे और share कर दीजे और हाँ सब्सक्राइब करना भूले हमारे चान पॉल लगाद स्ट्योडियोज को और हाँ दोस्तों मैं अंजली जाते ही आपको एक वुड नियूस हो देडू अगर आप भीर हमारे साथ काम करना चाहते हैं कहानी देडली डॉन की यह कहानी है 21 जानुवरी 1897 को इटली में जन्मे वीटो जैनुवेसे की वीटो का जन्म इटली में ही हुआ था लेकिन 15 साल की छोटी से उमर में ही वो अपना परिवार छोड़कर यूएस से चला गया था यह 1930 का शुरुवाती दौर था अब वीटो लखी लुसियानों के लिए ही काम करने लगा था लेकिन वीटो सल्फमेर माफिया था इसलिए वो हमेशा से ही कुछ बढ़ा करना चाहता था कुछ समय लखी लुसियानों के अंडर काम करने के बाद उसने पूरी तरह से सोच लिया था कि वो मौका पाते ही कुछ अलग करेगा वो खुद की ही एक क्राइम फैमिली इंपायर बनाना चाहता था जिसमें उसे किसी के अंडर काम भी न करना पड़े वो मौके की तलाश में था और लखी ने उसका साथ दे लिया एक मौडर केस के चलते लखी लुसियानों को 30 साल की जेल हो जाती है और वीटो को भी यूएस का सिटिजन्शिप मिल जाता है और वो लखी लुसियानों की गद्दी भी संभान ले लगता है लेकिन अब एफबियाई की नजर लुसियानों पर पड़ गई थी क्योंकि वीटो को यूएस की सिटिजन्शिप मिल गई थी इसलिए अब उसकी क्राइम और हिस्ट्री भी रिकॉर्ड होने लगा था एफबियाई इसी सिल्सले में वीटो से पूछताच करना चाहती थी और अगर वीटो की सच्चाई सामने आती तो उससे उसकी सिटिजन्शिप भी वापस ले ली जाती और उसे जेल भी हो जाती जिसकी वज़ए से भागना पर रहा था एफबियाई की नजर उस पर ही थी और बचने के लिए वो अपने होम कंट्री इटली आ जाता है उसके जादे ही उसकी जगव फ्रांक कैस्टिलो ले लेता है अपना सब कुछ खो जाने पर भी वीटो अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं खोता एक पावरफुल फोर्स वो फर से बना लेता है और वो वहां भी अपना टेरर कायम कर लेता है यूएस जाने के बाद 1950 में उसने वहां के एक माफिया कार्लो गैंबीनों के साथ टीम बनाई और उन्होंने आपस में एक प्लान बनाए कि वो आलबर्ट अनस्तासिया और फ्रांक कॉस्टेलो की हत्या कर देंगे क्योंकि वो दोनों उस समय के माफिया लीडर्स बने थे और वीटो को उसके गद्दी भी वापस चाहिए थी उनका एम था कि वो कररंट लीडर्शिप को बदल देंगे जो की है लुसियानो फैमिली और अनस्ताशिया फैमिली की प्लान के कॉर्डिंग गैंबियो अनस्ताशिया फैमिली को खतम करेगा और वीटो लुसियानो फैमिली को और मारने के बाद वो खुद की एक फैमिली बनाएंगे नाइटिन फिटी सेवन में अनस्ताशिया मारा गया और कॉसलो वहां से भाग गया जिसके बाद यूएस में दो नई फैमिली गैंबिनो फैम लेकिन जब वो जेल में अपनी सजा काट रहा था तब ही उसे एक बिमारी हो जाती है और 1969 में उसकी मौत हो जाती है उसकी मौत के पचास साल बाद आज भी जेनोवेसे फैमिली इसी नाम से बुलाई जाती है वीटो जेनोवेसे का टेरर की वजह से लोग उससे डेडली डॉन माफिया मीूजियम दे मौब बॉस जैसे नामों से बुलाते केजियर 3 में बी ऐसे ही मौब की स्टोरी पर बेस स्टोरी दिखाई जाने वाली है तो आज की हमारी कहानी यहीं खत्म होती है अज की ये कहानी है एक अमेरिकन क्रिमिनल की अमेरिका का एक ऐसा गैंक्स्डर जि कहकर बुलाते थे लेकिन जैसे ही यह जवान हुआ इसका नाम जाक राबिट रग दिया गया था क्राइम करने के बाद पुलिस से बहुत फूर्ती से बागा करता था जोन बच्पन से ही छोटी-मोटी चोडिया करता रहता था जिसके बाद उसके तिकाने ना उसे नेवी में भरती कर दिया कुछ महीने वहां सीथने के बाद ना उसका अमन वहां नहीं लगा और एक दन सबसे छुप करना वहां से भी भाग जाता है फिर वापस अपने होम ताउन आ जाता है वापस आने के बाद उसने 1924 में बड़े अपरात की तरफ अपना पहला कदम रखा काफी स समय से उसकी नजर इंदियाना के एक ग्रोसरी शॉप पर थी उसने सोचा कि अब वह उस ग्रोसरी शॉप को ना अपना निशाना बनाएगा और एक दिन मौका पाते ही उसने अपने कुछ दोस्तों के साथ उस ग्रोसरी शॉप को ना लूट लिया पर उसकी पहली लूट में किसमत में नो उसका साथ नहीं दिया जैसे ही वो ग्रोसरी शॉप लूट कर वहां से भाग में लगा पुलिस उसके पीछे पड़ी और काफी दूर पीछा करने के बाद वो पुलिस के हाथों लग जाता है और पुलिस उसे गिरफदार कर लेती है जेल में रहकर वो कई चोरों से मिलता है और उनके एक्सपीरियंस को जानता है लेकिन अब उसका मन्ना जील में भी नहीं लग रहा था इसलिए कुछ दिनों वहां रहने के बाद वो जेल से फरार हो गया और अपनी गैंग को लेकर शिकागो भागा आया वो सभी शिकागो पहुत जाते हैं और वहां जॉन दिलिंजर अपनी गैंग को चोरी और डकेती के लिए ना ट्रेनिंग देना शुरू कर देता है लेकिन उन्होंने डिसाइड किया कि शिकागो में वो कोई छोटी मोटी चोरी नहीं करेंगे अब वो सी दे बैंक पर अपना हाथ साफ करेंगे जॉन दिलिंजर उन सभी को बैंक लूटने की ट्रेनिंग देने लगा और फिर दीरे दीरे करके न वो अमेरिका के सभी चोटे बड़े बैंक को लूटने लगे और कुछी सालों में जॉन दिलिंजर और उसका गैंग अमेरिका का बैंक लूटने वाला सबसे बड़ा गैंग बन गया 1924 में जॉन दिलिंजर की मुलाकाद बैरल से होती है और उसे न वो बहुत पसंद आती है जिसके बाद वो उसे शादी कर लेता है लेकिन शादे के बाद उनके expenses बढ़ने लगे थे चोरी और लूट की भी कोई confirm timing नहीं होती थी उसे महसूस हुआ कि उसके पास permanent income का कोई भी जरिया नहीं है इसलिए उसने अब ये decide कि अब वो अपनी wife की जरूरतों को पूरा करने के लिए न एक permanent income का इंतिजाम करेगा और उसने खुद के लिए एक नौकरी ढूननी शुरू कर दी शुरूआती समय में तो जॉन को कहीं नौकरी नहीं मिल रही थी क्योंकि वो नहीं ज्यादा पड़ा लिखा था और नहीं उसके पास कोई खास skill थी लेकिन फिर बहुत ढूनने के बादना उसे एक sofa बनाने वाली दुकान में नौकरी मिलती है उसका काम था लकडियों पर गदी लगाना इसी दोरान उसकी मुलाकात कुछ बास्केटबॉल प्लेयर से होती है उनको खेलता हुआ देख जॉन डिलिंजर का इंटरस्ट बास्केटबॉल में बढ़ता है और वो उनके साथ खेलने लगता है उनके बीच गहरी दोस्ती हो जाती है 1924 में उसके ही बास्केटबॉल टीम के एक मेंबर ने उसे बताया कि हर रोज एक दुकानदार पैसों से भरा हुआ बैग लेकर ना उनके ग्राउंड के सामने से गुजरता है पूरे दिन अच्छा खासा माल कमाने के बाद वो शाम को पैसे लेकर अपने घर जाता है ये बात जॉन डिलिंजर के ना मन में बैठ गई थी और उसने उस टीम मेंबर के साथ मिल करना ये डिसाइड किया कि वो उस दुकानदार से उन पैसों को लूट लेंगे प्लान के अकॉर्डिंग जॉन उसके बैग को चीनेगा और उसकी बास्केट बाल टीम का जो दूसरा प्लेयर था ना कुछ दूरी पर कार लेकर खड़ा होगा और जैसे ही जॉन दिलिंगर पैसे छीन कर उसके पास आएगा वो कार को त्मीजी से चला देगा पैसा लेते ही ना वो गाड़ी में बैठ जाए और वहां से फरार हो जाए जॉन के पास एक पिस्टल भी थी दुकानदार जब पैसे लेकर वहां से निकल रहा होता है ना तो जॉन उसके पास जाता है और उससे पैसे जो है वो छीनने लगता है दुकानदार जो है वो घखरा जाता है और वो जॉन से ना हाता पाई करने लगता है इसी दौरान जॉन की जो बंदूग होती है ना वो जमीन पर गिर जाती है और मौका पाते ही वो जो दुकानदार होता है वो पिस्टिल को उठा लेता है और जॉन के ऊपर ट्रिगर करता है ये देखकर जॉन ना डर जाता है और कार की तरफ भागने लगता है इसी शोर को सुनकर चोहराई की पुलिस भी वहाँ आ जाती है जिसे देखकर कार में बैठा जो बास्केटबॉल टीम का प्रेयर है न वो डर जाता है उसे लगता है कि अगर पुलिस ने उसे पकड़ लिया तो उसका करियर खतम हो जाएगा साथी साथ उसे जेल में भी डाल दिया जाएगा इसी डर से वो कार लेकर भाग जाता है लेकिन जॉन जो है वो पुलिस की गिरफ में आ जाता है जिसके बाद जॉन को कोट 20 साल की सजा सुना देता है जिल में उसकी मुलाकात हैरी और होमर से होती है साथ रहते उनकी बीचना अच्छी दोस्ती हो जाती है इसी दोराँ 1933 में जॉन की सोतेली मा की मौत हो जाती है जिसके बाद उसे कुछ समय के लिए ना कोट दुआरा बेल मिल जाती है लेकिन उसने इस बेल का भी ना पूरा फायदा उठाया और बाहर आते ही बहुत सारे हतियार और असलमों को एकथा करना शुरू कर दिया जेल में रहने के दौरान उसने अपनों अच्छा खासा कॉंटाक्ट वहाँ बना ही लिया था और उनी सोर्सिस के जरीना उसने अपने दोस्त हेंड़ी और होमर के पास जेल में उन आतियारों को पहुचा दिया जिसके बाद वो दोनों भी जेल से भागने में कामियाब हो गए और अब तीनों ने मिलकरना एक गैंग बना दी जिसका नाम डिलिंजर गैंग था उन्होंने बहुत सी बड़ी बड़ी दुकानों को लूटा और लूटने के बाद बड़ी ही आसानी से वो वहाँ से फरार हो जाते थे उनके इस लूट पार्ट से ना सरकार और ना गुरे दोनों ही परिशान थे पुलिस काफी समय से जॉन डिलिंजर की इस गैंग को ना पकरना चाह रही थी लेकिन हर बार वो लोग बच निकलने में कामियाब हो जाते थे अब ये केस फेडरल ब्यूरो आफ इन्वेस्टिकेशन यानि कि एफबियाई को सौपा गया पहरे तो एफबियाई ने जॉन को पॉब्लिक एनिमी नंबर वान का खिताब दे दिया और फिर जॉन को पकरने के लिए अपने सोर्सिस को लगा दिया उन्होंने जॉन की वाइफ के दोस्त से कॉंटार्ट किया जिसके जरी उरे ये पता चला कि जॉन और उसकी वाइफ 22 जुलाइं 1934 को मुवी देखने जाने वाली है इसी मौके का फायदा उठाते हुए पुलिस भी वहाँ पहुचती है जॉन शाम को अपनी वाइफ के साथ जब मुवी फियेटर से बहार आता है तो सामने खड़ी पुलिस मौका देखते ही उस पर फायरिंग शुरू कर बेती है और बस इसी तरह अमेरिकन पबलिक के इस एनिमी की मौके पर ही मौत हो जानी है बताया जा रहा है कि इस बाई केजी एफ 3 में सूपर स्टार यश जॉन डिलिंजर का ही किरदार निवाते नजर आएंगे और फिल्म में उनी की कहानी कदर शाया जाएगा और ऐसी ही एक माफिया की स्टोरी से इंस्पायर होगी केजी एफ 3 की स्टोरी और आज की हमारी ये कहानी यहीं होती है खत्म आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही मैं पुर्णमा लेती हूँ अब आप सभी से जाज़त ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करें साथि सब्स्क्राइब करना न भूलें बॉलिग्राद स्टूडियोues को नवसकास स्वागत है आप सभी का बॉलिग्राद स्टूडियोब में PD भचती है और सामने से आवाज आती है अन्ना Wanga सब्सक्राइब करें किसका अधमी है एक है जो फिल्मे गांग्स्टर के इर्विकेट भूमर करती थी, उसमें आपको ड्रामा और सिस्पेंसों मिलता ही था, लेकिन साथ ही साथ मिलता था औरिजिनल आक्षिस जिसे आप महसूस कर सके हॉलवूड में गांग्स्टर फिल्मों का ट्रेंड काफी पुराना है लेकिन भारत में ऐसी फिल्मों का ट्रेंड करीबन सार 1915 से शुरूवा था, उसके पहले फिल्मों में गांग्स्टर होता था, लेकिन फिल्म गांग्स्टर की नहीं होती थी, 1989 में रिलीज हुई फिल्म नहीं देखने को मिला है, हाला कि अनुराग कश्यप ने फिल्म गैंग्स और बसेपुर से साविले तारीश को शुश की, लेकिन शायर एक गैंग्स और फिल्म बनाने से थोड़ा सा चूट गए, वहीं वेब सीरीज में सैफरिक गीम्स और मिर्जापुर ने दर्शकों को वह जिसका नशा जड़ जाए, तो उतरना सुबड़ा मुश्किल होता है दोस्तों, लेकिन ये वेब सीरीज एक बड़ा सवाल अपने साथ में लाती है कि क्या बड़े परते पर गैंग्स्टर्स की मौत हो चुकी है, तो रिलीज होई साओ कि बहतरीन फिल्म इप्यादिक एज लेकिन गैंग्स्टर्स फिल्मों की शुरुवार इंडिया में के सेविंच, तो बता दे कि बात साल 1947 के आसपास की है, जो पूरे देश में ही धीरे धीरे लोगों ने मुंबाई की और गूप करना शुरू कर दिया था, छोटे शेहन में बड़ती बेहोजगार आबादी न इन फिल्मों की लिस्ट में केस मर्ज जो की 1943 में आई थी, संगराम 1950, फोकेटमा 1950 से खाउस नंबर 44, 1955, अवारा 1951, श्री चार्टवीज 1955 और बाजी 1951 शामिल है, इन सभी फिल्मों में करीबन एक ही चीज दिखाई गई थी, लेकिन वक्त करवट लेता है, शुरू होता है अवेट, शुरहाफ, गधन्द, हो भी आंटियों द्वारा, इस सींग को साक्रेट गेम्स की कांता भाई की सोरी से भी समझा जा सकता है, जब अलग अलग अपने इलाकी और राजिकी साब से छोटी छोटी गैंग्स बनने लगे, जैसे अलाबादी गैंग, रापुरी गैं और बंदू के, यह हॉलिवूड गैंग्स्टर फिल्मों का पैटर्न बन गया था, लेकिन बॉलिवूड ने परिंदा, सत्या और काला जैसी फिल्मों में गैंग्स्टर को अपने ही अंदाज में दिखाया, और अगर बात साउथ की करे, तो उन्हें हमीशा पही हॉलिवू गैंग्स्टर था और सामाजिक दृष्टी से वो गलत था, लेकिन उसे स्क्रीन पर ऐसे रखा गया ताकि लोग उसे हीरो समझे, और यह दोनों ही फिल्में केजिया फ्रेंचाइज और पुश्पा थी, जिन में इन रोल्स के लिए ऐसे हीरो को चुना गया, जो लोगों को पहले सही काफी पसंद थे, और लोगों उने हीरो के अलावा और किसी रूपे देखी नहीं जटे, फिल्में जो रियल हीरो एक्चली में प्ले कर रहा होता है, वो गैरेक्टर के चलते विल्यन बन जाता है, असलों बात ना हमारी सोच और राइटर की कहानी की है, वो कैसे क डारेक्टर को अपनी ओडियन्स के लिए डिवलाप कर रहा है, अगर बात KJF की करे तो इसमें सरकार और रमिक का से इस फिरो प्ले कर रही थी, और रोक्की और अधीरा दोनों ही विलन दे, पर हमने और आपने सर्फ अधीरा को विलन की कैटेडरी में रखा, यह नहीं बा कानी को मा से जोडा, मा की इमोशनल टच को लोगों से रिलेट किया, रोकी को गरीबो का मसीहा बनाया, एक सच्चा आशिक भी बनाया, जुसने एक विलन को हीरो की कैटेडरी में लाकश खड़ा कर दिया, और यह कमाल किसी और का नहीं, उसी राइटर का था, जुसने फिल् रोकी दा मॉंस्टर नहीं मिलता, के जेटरी की कहानी भी ऐसी ही इमोशनल टच पर लिखी जाएगी, जो लोगों से कनेक्ट कर पाए, आपको क्या लगता है, क्या प्रशान दील कहानी को एक अच्छा मोड दे पाएंगे, हमें कॉमेंट्स करकर जरूर बताए दोस्तों, औ अगर ये वीडियो बसंदा आई हो, तेसे लाइक कर दीजिए, शेयक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चानल वालगार्ट स्टूडियोस को, मैं अजली लेटी, आप सभी साई जौसत मिलूंगे आपको, निक्स वीडियो में भाई अगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक बड़ी खबर है, अगर आप भी सिनेमा इंडस्ट्री से जुड़ना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए जॉब लिंक पर क्लिक करें और इस उपर्टूनिटी का भरपूर फायदा अब बगीरा और रमेका की एक हो जाने की बाद रमेका सबसे पहले अपनी प्रधान मंत्री की शक्तियों का इस्तमाल करके सबको ओर्डर देती है कि केजी एफ को गिरा दिया जाए जब वो कीजी एफ को गिराने पहुचते हैं तो पिछली बार की तरह उन्हें वहां कोई सोना नहीं मिलता लेकिन इस बार रमेका भी रॉकी की चाल से वाकिफ है और वो पहले ही रॉकी का मुंबई में इंतजार कर रही है रॉकी जैसे ही मुंबई में अपनी गोल्ड फील पहले में जाता है रमेका पहले ही वहां उसका इंतजार कर रही होती है रॉकी उसे देखकर कहता है मैं जानता था तुम यहीं होगी बेवखूफ नहीं हो तुम रमेका कहती है हाँ बेवखूफ तो तुम हो रॉकी हर भार तुम्हारी जीत नहीं हो सकते इस बार तो तुम ह गए और वो अंदर से रॉकी के सभी गोल्ड फील्ड्स वारे कर्मचारियों को लेकर आती है जो अब रॉमेका की तरफ हो जाते है रॉकी ये देखकर हैरान हो जाता है पर कहता है कर लोज इतने लोगों को अपनी तरफ कर शक्ती हो मुझे परक नहीं परता अब पढ़ेगा और वो पीछे से सलार को बाहर बुलाती है सलार भी रॉमेका की तरफ हो जाता है रॉकी ये देखकर हैरान हो जाता है पर वो एसी परिस्तिती के लिए भी तैयार था वो एकदम से उल्टी दिशा में भागने लगता है तीनों उसका पीछा करते हैं और रॉकी भागते भागते गेट्वे आफ इंडिया पर आ जाता है और वहाँ एक मोटर बोट लेकर समंदर में सवार हो जाता है बाकी तीनों भी उसके पीछे ऐसा ही करते हैं लेकिन रॉकी मोटर बोट में सवार होने के बाद एक शिप पर चड़ जाता है जिसमें सारा सोना होता है वो तीनों भी ऐसा ही करने की कोशिश करते हैं और सलार और बगीरा तो शिप में आ जाते हैं लेकिन रमिका वहां नहीं आपाद इसके बाद सलार बगीरा और रॉकी का आमना सामना होने ही वाला होता है ये उपर से हेलिकॉप्टर आकर बगीरा और सलार को मार डालता है सोना हिलिकॉप्टर में लेकर पराद हो जाता है और यहीं कहानी का दिया है पर दोस्तों जहां आपको लगेगा यह कहानी का अंग हो गया है लेकिन वहीं अभी तो चाप्टर 4 भी आने वाला है जुसमें पता चलेगा कि कौन था रॉकी का एसाथ है आज के लिए इतना ही ऐस ही और इंटरिस्टिंग अपडेट्स के लिए जड़े रहे हमारे साथ और सब्सक्राइब करें हमारे चानल बॉलिग्राद स्टूडियोस को वहीं दूसरी तरफ रमीका सेन रॉकी के उन तीन साल के फॉरेंड क्राइम्स की रिपोर्ट देखने जा रही थी लेकिन असल में रॉकी के इन तीन साल के क्राइम्स उसने कभी किये ही नहीं थे वो सारे क्राइम्स असल में सलार की किये हुए थे जो उसने US इंडोनेशिया और बाकी के 16 देशों में किये लेकिन सलार रोकी के लिए ही काम करता था तो at the end वो सारे क्राइम्स रोकी के लस्ट में ही जुड़ गए केजिया 3 की स्टोरी यहां से नहीं बलकि वहीं से शुरू होगी जहां से छोड़ी गई थी यानी समुंद्र की गहराईते और जैसा हमने आपको पहले बताया था कि रोकी ने समुंद्र में सारा सोना सिर्फ इसले बहाया क्योंकि वो बस अपनी मा को दिया वादा पूरा कर रहा था क्योंकि अधीरा के मरने के बाद रोकी देली पहुचने से पहले ही अपने लोगों को ये काम दे कर गया था से सलार जहा gibi के गोल को सप्लाई कर था वहां से उस ने हाइट मशीनरि वेपेंज और बड़े बड़े जहास उठाय थे जिसमें से कुछ उसके चौपर स्थे कुछ शिप्स थे पुछ प्राइवेट जेइट और दो सब्मरीन इनונה में से एक सबमरीन तक पहले वो तबुद पहुच गई और वहां से उसने समूंद्र की सते पर लग दिया और अपने वादे को पूरा करनी के लिए उसने सारा सोना अपनी मा को सौद दिया लेकिन कही जंजट के इंडिया से बाहर भी जा सके और कोई उसके पीछे भी ना आए इसलिए उसने खुद ही इंडिया नेवी के साथ यूएस और इंडोनेशियन नेवी को एक ही फैक्स भीजा और वहां बुला लिया क्योंकि उनके सामने अगर रॉकी खत्म हो जाता है तो एक बहुत खत्रा तल जाएगा अब सवाल ये उड़ता है कि आखे रॉकी को वहां से बचाने लिए कौन आने वाला है क्योंकि उसकी पूरी के जीएफ की सेना तो अब वहां से जा चुकी थी जिनसे उसका कोई भी कॉन्टाक नहीं था तो इसका जवाब बहुत ही सिंपल है रॉकी को इंडियन गवर्मेंट को कोई खबर भी नहीं थी तो वह बिना किसी की नजरों में आए असानी से रॉकी को बचा सकता था और यहीं हुआ समुद्र में दुबाने के बाद सलार उसकी सब्मरीन लेकर वहां पहले सही मौजूद था यह वहीं सब्मरीन थी जिससे उसने रॉ पर मौजूद रॉकी के शिप पर था वहां समुद्र के अंदर मौजूद उस सब्मरीन पर किसी का द्धार नहीं था इसी का फाइदा उठा कर सलार उस सब्मरीन से रॉकी को लेकर निकल गया लेकिन रुखो जरा क्या कहानी यहीं खतम हो गई बिलकुल नहीं कि यह तो बस पर वेट करना पड़ेगा और फिर हम मिलेंगे बहुत जल्द कहानी के साथ आज के लिए बस इतना ही यह वीडियो पसंदाया हो तो इसको लाइक और शेयर करें ताती सब्सक्राइब करना ना भूलें बॉलिगराज जूलियों को रॉकी ने बदला प्लान क्यों मिलाया रॉकी ने जिम्मी काल्टर से हाथ कैसे 16 कंट्रीज में मोस्ट वॉंटेड बना रॉकी के जेफ चाप्टर 2 के एंड सीन में जब से के जेफ चाप्टर 3 का हिंट दिया गया है तब से ही उस पर फैंस अपनी प्रेडिक्शन्स कर रहे है जिसे देखते हुए आज हम लोग आपके लिए लाएं के जेफ चाप्टर 3 की स्टोरी वीडियो स्टार्ट करो उससे पहले आप लोग को एक इंपोर्टन बात बताना चाहती हूं अगर आप इस सिनेमा की दुनिया से जुड़ना चाहते हैं और कांग करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए जाब लिंक पर क्लिक करें और इसे पॉर्ट शुनिटे का भरपूर फायदा उठाईए मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि जब रॉकी इंटरनाशनली भी बड़ा हो रहा था तब रॉकी से मिलने इंडोनेशिया गोल्ड माइन का मालिक आया था और साथ में उसने रॉकी को एक ओफर भी दिया और वो ओफर ये था कि अगर रॉकी माइकल न तोनाश और स्वेशती है और रॉकी को मानें का प्लान बनाती है अब इसके आगे लेते था इसलिए रॉकी ने सारे सुने की सप्लाइ बंद कर दी टिरोकी जानता था कि भारत में रहते हुए केजिएफ का सुना भारत सरकार से चुपाना मुश्किल हो इस विफिन एमरीका के जिंदंस का टर से हाथ मिलआया अब रॉकी ने जिम्मी काटर के मदद से KGF के गोल्ड को भारत से बाहर ले जाने का प्लान बनाया। इस मिशन को पूरा करने के लिए रॉकी को 16 देश के कई गैंस्टर्स को मारना पड़ा। जसके चलते रॉकी 16 देशों में Most Wanted बन गया। मंदरी गुरु पांधियन के विश्व घात और अधिरा दुबारा रीना देशाई की हत्या के बाद रॉकी ने अपना प्लान बदल दिया था। अब रॉकी अपने शिप पर जो गोल्ड लेकर समंदर में उत्रा था वो गोल्ड केजएफ का नहीं बल्कि इंड़ोनेशिया की गोल्ड माइन का था। केजएफ का गोल तो जिम्मे काटर की मदद से रॉकी ने पहले ही इंडिया से बाहर निकाल दिया था। और इंडोनेशिया नेवी भी रॉकी के द्वारा भेजे गए फैक्स मिलने के बाद इंडियन ओशन में पहुँच गई थी। समंदर में रॉकी के गिरने के बाद जिम्मे काटर ने रॉकी को बचा लिया था और ये सारा फ्लान रॉकी ने पहले ही बना लिया था। मतलब रॉकी अभी जिन्दा है और केजेफ का सोना भी रॉकी के पास है। अभी इस सब जानने के बाद क्या रमिका से रॉकी को ढून पाएगी। क्या रॉकी केजेफ आएगा ये हमें केजेफ चाप्टर 4 में देखने को मिलेगा। तब तक आप हमें ये जरूर बताएए कि आपको हमारी ये स्टोरी कैसे लोगी। अमेरिका के सभी छोटे बैंक्स को लूटने लगे और कुछी सालों में जॉन डिलिंजर और उसका गैंग। अमेरिका का बैंक लूटने वाला सबसे बड़ा गैंग बन गया। 1923 में जॉन की सौतेली मा की मौत हो जाती है। जिसके बाद उसे कुछ समय के लिए एक पोर्ट वारा बेल मिल जाती है। लेकिन उसने इस बेल का पूरा फाइदा उठाया और बाहर आते ही बहुत सारे हत्यार और असला बारूर इनको इकटा करना शुरू कर दिया। जेल में रहने के दोरा उसने अपना अच्छा खासा कॉंटेक्ट महा बना लिया था और उन्ही सोर्सेज के जरिये उसने अपने दोस हैंडरी और हॉमर के पास जेल में ही उन हक्यारों को पहुँचा दिया। जिसके बाद वो दोनों भी जेल से भागने में कामिया हो गए और तीनों ने मिलकर एक नई गैंग बना दी जिसका नाम डिलिंजर गैंग था। उन्होंने बहुत सी बड़ी बड़ी दुकानों को लूटा और लूटने के बाद बड़ी ही आसानी से वो फरार हो जाते। उनकी इस लूट पार्च से सरकार और नागरिक दोनों ही परेशान थे। पुलिस काफी समय से जॉन डिलिंजर की इस गैंग को पकरना चाह रही थी लेकिन हर बार वो लोग बच निकलने में ठामियाब हो जाती। अब ये केस फेडरल बीरो ओफ इन्वेस्टिगेशन यानि की एफ बी आई को सूंपा गया। पहले तो FBI ने जॉन को पबलिक एनिमे नमबर वन का खिताब दे दिया और फिर जॉन को पकरने के लिए अपने सोर्सिज को रगा दिया। उन्होंने जॉन की वाइफ के दोस्ते से कॉंटेक्ट दिया। जिसके जरीए उन्हें ये पता चला कि जॉन और उसकी वाइफ 22 जॉलाई 1934 को मूवी देखने जाने वाले हैं। इसी मौके का फाइदा उठाते हुए पुलिस वहाँ पहुंसती है। जॉन शाम को अपनी वाइफ के साथ जब मूवी थियतर से बाहर आता है तो सामने खड़ी पुलिस मौका देखते ही उस पर फाइरिंग शिरू करते हैं। और इसी तरह अमेरिकन पुलिस के इस एनिमी की मौके पर मौत हो जाती है। जिसने अपने चोटे से ही गैंस्टर करियर में लोगों को परिशान कर दिया था। अपने आखरी समय तक जॉन इतना शातिर हो गया था कि उसकी एक भी चोरी और डकैती पकड़ी नहीं जाती थी। ना ही वो पुलिस के लिए कोई सबूत छोड़ता साथ ही कभी पकड़ा भी नहीं जाता। इसलिए मजबूर होकर पुलिस को उसे मारने के लिए एनकाउंटर का सहरा लेना पड़ा। बताया जा रहा है कि इस बार KGF 3 में सूपर स्टार यश जॉन डेलिंजर का ही किरदार निभाते नजर आएंगे और फिल्म में उन्हीं की कहानी को दर्शाय जाएगा। ऐसे ही एक माफिया की स्टोरी से इंस्पार्ड होगी KGF 3 की स्टोरी। और आज की हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। दोस्तों ये कहानी है कोलम्बियन क्राइम फामिली के बॉस जोसफ एंटरी कोलम्बो की ये फामिली न्यूजॉक सिटी की 5 सबसे बड़ी अमेरिकन माफिया फामिली में से एक है। 31 साल के उमर में कोलम्बो कंट्री का सबसे यंग क्राइम बॉस जो था। इसके साथ ही वो न्यूजॉक क्राइम सामिली का पहला अमेरिका में जन्मा बॉस था। माफिया बनने के बाद बहुत कम समय में ही उसने अपना पर्चम पूरे के पूरे नियुयोक सिटी में लहरा दिया था दोस्तों किनापिंग, एक्स्टॉर्शन और स्मगलिंग के साथ साथ उसके कई लीगल बिजनस थे लेकिन उसके इसी टेशे की वजह से उसे अपनी जिन्दगी में पहली बाद जेल जाना पड़ा था 1966 में जब अमेरिकन गॉवर्मेंट को लंबो के बैंक बैलन्स को लेकर कुछ शक हुआ उन तो उसे समन जारी किया गया लेकिन जब कोट में उसकी टेशी हुई और ग्रैंट जूरी ने उसके पाइनेंशिल अफेर्स के बारे में सवाल किया तो उसने कोई भी जवाब देने से साफ इनकार कर दिया ग्रैंट जूरी के कई बार पूछने के बाद वो शांत रहा जिसका रिजल्ट ये निकला कि वो 9 मई 1966 को को लंबो को 30 दिन की सजा हुई थी ये पहली बार था जब को लंबो जेल गया था 1977 के शुरुआती समय में जोए गालो को जेल से रिहा कर दिया गया और उसके आजाद होते ही गालो क्राइम पामली और कोलंबो क्राइम पामली की पुरानी दुश्मरी का भी आजाद होना तैथा दोनों क्राइम फामली के बीच के इसी कॉन्फलेक्ट को खत्म करने के लिए कोलंबो ने गालो को पीछे मीटिंग के लिए इन्वाइट किया उसने ओफर किया कि अगर वो शांती के साथ इस कॉन्फलेक्ट को खत्म कर देगा तो वो उसे 1000 डॉलर देगा लेकिन गालो ने कोलम्बो के इस ओफर को ठुकरा दिया ये कहते हुए कि थाउजन डॉलर्स कुछ भी नहीं है अगर वो और खून खराबा नहीं चाहता तो वो उन्हें 100,000 डॉलर्स दे दे कोलम्बो ने इस ओफर के लिए साफ मना कर दिया और दोनों क्राइम कामिली के बीच ये वार गालों की मौत तक कंटीनिव रही दोस्तों 28 जून 1971 को कोलम्बो इटेलियन अमेरिकन सिविल राइस लीग के द्वारा स्पॉनसर इटेलियन यूनिटी डे रैली में कोलम्बस सर्कल गया था जब वो वहां से बाहर निकल रहा था तभी वहां जैरो में ए जॉनसन नाम का एक गनमैन कोलम्बो के पार तीम गोलियां चलाता है जिसमें से एक जाकर उसके सिर पर लग जाती है कोलम्बो वहीं बेहोश हो जाता है और गिर जाता है सभी हडबड़ी में उसे हॉस्पिटल की तरफ ले जाते हैं उस गनमैन को तो कोलम्बो के गार्स उसी समय मार देते हैं लेकिन उस शूटिंग का कोलम्बो पर गहरा असर पड़ता है सरफर गोली लगने की वज़े से कोलम्बो पेरलाइस हो जाता है जिसके बाद उसे रूसे वेल्ट हॉस्पिटल में एड्मिट किया जाता है दोस्तों लगातार दो महीने हॉस्पिटल में रहने के बाद उसकी हालत में थोड़ा सा सुधार आता है थोड़ा सा कुछ गुझाईश देखती है और उससे 28 अगस 1971 को उसके ही ब्लूमिंग ग्रूव के स्टेट में शिफ्ट किया जाता है लोगों को लगा था कि अब कॉलम्बो मर जाएगा लेकिन उसकी हालत में सुधार होने लगा उसके दुश्मन खुशिया मना रहे थे और उसके क्राइम फामली के मेंबर्स दिन रात उसके ठीक होने का प्रे कर रहे थे और काफी समय बाद 1975 में उसका right side of the body काम करना शुरू कर देता है वो recover होने लगता है और एक साल के अंदर ही वो लोगों को पहचानने भी लगता है जिसके result में 1972 में कोलम्बो क्राइम फैमिली जो एक गालो का murder करा देती है जो सर्फ कोलम्बो की मौत के बाद कार माइन पर सीको का कोलम्बो क्राइम फैमिली का बॉस बना दिया जाता है और ऐसे ही एक अंडर वर्ल माफिया की कहानी KGF के chapter 3 में दिखाए जाने वाली है फिलाल हमारी आज की ये कहानी यहीं पर खत्म होती है आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कहानी Albert Anastasia की ये कहानी है एक ऐसे माफिया की जो लोवर मैनहेटन की गलियों से निकल कर न्यू यॉक की 5 सबसे बड़ी क्राइम फैमिली में से एक पर राज करने वाला था बनाए कमिशन के कॉरिंग मॉब बॉस बनने के लिए फैमिली की आपसी सहमती जरूरी होती है और अगर मैनगानो फैमिली माना कर दीती है तो जेनो वेस कभी भी मॉब बॉस नहीं बन पाएगा लेकिन दोनों को पता था कि आलवर अनस्तासिया एक अंडेगो बॉस था वो भी तब तक कुछ नहीं कर सकते थे जब तक की मॉनागो ब्रदर्स अलाओं नहीं कर दिये इसलिए वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो मैंगानो ब्रदर्स का मुर्डर कर देंगे इससे जनुवेस मॉब बॉस बनने से भी रह जाएगा और अनस्तासिया मैंगानो फैमिली का नया मॉब बॉस बन जाएगा इसके बाद 19 अप्रिल 1951 को माफिया हिस्ट्री का सबसे मिस्टिरियस मुडर हुआ फिलिप मैंगानो की बॉड़ी मार्श लैंड में मिली जिसमें तीन गोलिया उसके सिर के पीछे थी और दो गोलिया उसके दोनों गालों में जब इस मामले की जाँच में पोलिस ने उसके भाई विंसेट से कॉन्टाक्ट करने की कोशिश की तो वो उसे नहीं ढूल पाई विंसेट मैनोگानो के फूनरल में भी नहीं आया जिसके बाद पोलिस और माफिया बोस इसको लगने लगा कि विंसेट का भी मरडर हो चुका है लेकिन ये मरडर किस नहीं गिया? इसका पता नहीं चलब पाया अब अनस्तासिया मैननोगानोफ फामिली का अंडर गो बस था, इस देव मैनेगानो ब्रदर्स की मौत के बाद, अब अनस्तासिया को मैनेगानो फामिली का बॉस बना दिया जाता है, बॉस बनने के बाद, वो और उसका छोटा भाई, अन्थनी propor बदल कर अनस्ताशियों से अनस्तासिया कर लिया, लुसियानो अनस्तासिया से बहुत खुश था, उसे अनस्तासिया से बहुत प्रॉफिट हो रहा था, उसके साथ ही वो उसके लिए बहुत लॉयल भी था पर लुसियानों की औरस पर अनस्तासिया मुदर का हेड़ बन जाता है ये कांट्राक किलर का एक ग्रूप था जो कि करीब 700 से 1000 लोगों का मुदर कर चुके थे जिसके बाद जिनो वे इस ने वन सेट गाइगेंटे को कोस्टेलो के मुदर के लिए खायर किया 1957 में गाइगेंटेने कोस्टेलो के सर पर गोली चले कोस्टेलो के लग की वज़े से गोली बस उसे चूपकर निकल गई लेकिन इस आक्सिडेंट के बाद वो रिटार्मेंट ले लेता है अनस्तासिया का एक कैपोस कार्लो गैंबिनो जो की बाद में उस हिस्ट्री का सबसे पावरफुल माफिया बस बन जाता है वो वीट्यो जनोवेस से मुलाकात करता है अनस्तासिया को मारने का प्लान बनाता है जिनो वेस्ट उसे प्रॉमिस करता है कि अगर उसने अनस्तासिया को मार दिया तो गैंबीनो ही कुछ फैमिली का बॉस बना दिया जाएगा कार्लो इस ओफर को रिफ्यूज नहीं कर पाया गैंबेनो दूसरे माफिया जो प्रोकासी से बात करता है और फिर वो दोनों अनस्तासिया को मारने के लिए गैलो ब्रदर्स को हायर करते हैं अनस्तासिया की फेवरेट बारबर शॉप शेरचन होटल के बॉटम फ्लोर पर थी उसे अपनी दाड़ी शेफ करना बहुत पसंद था दुकान में जब बारबर ने अनस्तासिया के मूँ पर टॉवल रखा तब ही दोनों गैलो ब्रदर्स दुकान के अंदर घुचते हैं अलबर्ट अनस्तासिया पर पांच गूनिया चला दी और उसी समय उसकी मौद हो जाती है अलबर्ट की मौद के बाद कुछ लोग बहुत ही ज्यादा दुखी थे यश्क की आने वाले फिल्म के जेफ 3 में भी ऐसी ही एक बड़े गैंस्टर की स्टूरी दिखाई जाने वाल उसके पिता अंधिनी कॉलंबर प्रोफिसियंट क्राइम फैमली के ना अरली मेंबर थे इस क्राइम फैमली को वहीं समालते थे वो भी अपने समय के बहुत बड़े गैंस्टर थे काफी समय तक उन्होंने रुफाची क्राइम फैमली को संभाला लेकिन एक दिन जब वो मारी की सारी रिस्पॉंश्विटिज जोसेफ क्लॉंब्व के ऊपर घए आ उपर घए हाला कि पिताके मौद के बाद जोसे पोना केवल प्रोफाची प्राइन का उत्रा अधिकारी बनाया घघता इस संभाली को इसके मेर्म पीलिन करते थे वाद में उसके कहने से पहले ही उसके सारे काम होने लगे थे और देखते ही देखते वो सबका बॉस बन गया 1961 में जो गैलो ने रुफाची फैमली के चार हाई रैंकिंग मेंबर्स को किद्नाप कर लिया था जिसके बाद पहली कॉलंब वोड शुरू हुई किद्नापिंग के बाद गैलो से दिमांड की कि अगर उन्हें पैसे दिये जाएंगे ना तभी वो रुफाची फैमली के उन मेंबर्स को रिलीज करेंगे गैलो एक होस्टेच पर हंड्रेट थाउजन डॉलर्स के दिमांड कर रहे थे हंड्रेट थाउजन डॉलर्स ना रुफाची फैमली के लिए काफी जादा थे लेकिन उतने हैं इंपॉर्टेंट उनके लिए होस्टेजिज बने वो मेंबर्स भी थे इसलिए उन्होंने एक बीच का रास्ता अपनाया जिसके बाद रुफाची अपना जो दिमाग है ना वो चलाते हैं और दोनों ही क्राइम फैमिली के एक नेगोसियेशन करें और उनके मेंबर्स को रिलीज कराए रुफाची की बात को मानने के सिवा चार्ल्स के पास और कोई ऑप्शन नहीं था क्योंकि उस समय रुफाची क्राइम फैमिली के साथ कोई भी दुश्मनी नहीं लेना जाता था चाल्स उनकी बात मान लेता है और गैलोस से बात करता है गैलोस चाल्स की बातों से कन्वेंज हो जाते हैं और उसकी बात मान लेते हैं और बड़ी ही शांती से रुफाची को उनके मेंबर मिल जाते हैं लेकिन अभी रुफाची का बदला जो है ना वो पूरा नहीं हुआ था वो गैलोस को इस किटनापिंग के लिए सजा देना चाहते भी 1961 में रुफाची क्राइम फैमिली के यह मेंबर जो सेफ रुफाची के आच्यक और पर गेलों इसके कुछ मेंबर का निरुद्ड डाँ जाता है जिसके वाद जवाब के तोर पर जो गेलो भी क्रांश सी UK लोगों का मणर जिससे यह वह जो है ना कुछ समय तक शांत रहती है जो रुफाची की मौत के बाद जोसेफ कॉलंबो को कॉलंबो क्राइम फैमली का ओफिशिल मॉब बस बनाया जाता है 41 साल की उम्र में कॉलंबो कंट्री का सबसे यंग क्राइम बस था वो इसके साथ ही वो न्यू यू यॉर्क क्राइम फैमली का पहला अमेरिका में जन्मा बस था माफिय बनने के बाद बहुत ही कम समय में उसने अपना परचम पूरे न्यू यॉक सिटी में लहरा दिया था उसका नाम न्यू यॉर्क के अमीर आद्मियों में शुमार हो गया लेकिन उसके इनी पैसों की वजा से ना उसे अपनी जिंदगी में पहली बार जेल भी जाना पड़ा 1966 में जब अमेरिकन गवर्मेंट को कॉलंबो के बैलन्स को लेकर कुछ शक हुआ तो उसे समझ जारी किया गया लेकिन जब पोर्ट में उसकी पेशी हुई और ग्रांट जूरी ने उससे उसके फानेंशल अफेर्स के बारे में सवाल किया ना तो उसमें कुछ भी जवाब न गया था 1977 के शुरुआती समय में जो गैलो को जेल से रिहा कर दिया और उसके आजाद होते ही गैलो क्राइम फैमिली और कॉलंबो क्राइम फैमिली की पुरानी दुश्मनी का भी अजाद होना तैथा दोनों क्राइम फैमिली के बीच इसी कॉन्फिक्ट को खतम करने के ये कहते हुए कि थाउजन डॉलर्स ना कुछ भी नहीं है अगर वो और खून खराबा नहीं चाहता है तो वो उन्हें 100 थाउजन डॉलर्स दे कॉलंबो ने इस ओफर के लिए साफ मना कर दिया और दोनों क्राइम फैमिली के बीच ये वर गैलो की मौत तक कंचिन्यू रहा 28 जून 1971 को कॉलंबो इटालियन अमेरिकन सिविल राइट्स लीग के द्वारा स्पॉंसर इटालियन यूनिटी डे राली में कॉलंबिस सोकल गया था जब वो वहां से बाहर निकल रहा था ना तभी वहां जिरो में जॉनसन नाम का एक गनमैन कॉलंबो पर तीन गोलियां चला देता है जिसमें से एक जाकर उसकी सर पर लगती है कॉलंबो वही पर वेहोशो कर गिर जाता है सभी हड़ बड़ी में उसे हॉस्पिटल की तरफ जाते हैं उस गनमैन को तो कॉलंबो के गार्ज ना उसी समय मार देते हैं लेकिन उस शूटिंग का कॉलंबो पर गहरा असर पड़ा और सर पर गोली लगने की वजह से ना कॉलंबो पेरलाइस हो गया जिसके बाद उसे क्रूजवेल्ट हॉस्पिटल में एडमिट किया जात है लोगों को लगा था कि अब कॉलंबो मर जाएगा लेकिन उसकी हालत में ना सुधार होने लगा उसके दुश्मन खुश्या मना रहे थे और उसके क्राइम फैमिली के मेंबर्स दिन रात उसके ठीक होने का प्रे कर रहे थे और काफी समय बाद 1975 में उसकी राइट साइड बॉडी ने काम करना शुरू कर दिया था वो रिकवर होने लगा था और एक साल के अंदर ही अंदर वो लोगों को पहचानने भी लगा था लेकिन बाइस में 1978 को अचानक उसे सीने में दर्थ की शिकायत होती है सभी उसे से ले जाते हैं लेकिन वहां जाते ही काडियक अरेस अखिला ही गनमैन था उसने खुदी उसे मारा ना कि किसी के और पर बुलस ने गैलो से भी पूश्टाश की लेकिन उन्हें उसके अगेंस्ट कुछ भी नहीं मिला कॉलम्बो फैमली को गैलो पर ही शक था जिसके रिजल्ट में 1972 में कॉलम्बो क्राइम फैमली जो गैलो का म ही खतम होती है आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही मैं पुर्णेमा लेती हूं आप से इजाज़त यह वीडियो पसंदाया हो तो इसको लाइक और शेयर करें ताथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें बॉलिग्राज स् है उसका निशाना अब विदेश के उन जगाहों पे होगा जहां पे सोना और स्मागलिंग दोनों मुम्किन होगी रॉकी के इसी बीच कई तरह के दोस्त और दुश्मन दोनों बनने वाले हैं क्योंकि रॉकी का सपना ही है कि वो ऐसे इनसान बने जिसके पास दुनिया का सा सुना रखना है तो वो काम उतना असान तो होगा नहीं क्योंकि इस रहा में कई सारे माफियाज आएंगे कई स्मागलर्स रॉकी की ही तरह सोच रखते होंगे और अपने सोने पे किसी और की नसर पड़ते ही वो उन्हें मार डालेंगे अब आफरिका में तो हम सब जानते ही हैं कि वहां बहुत सोना है यह बहुत कम ही लोग जानते हैं कि अमेरिका में भी आक्टिव गोल्ड माइन है जहां पर मुम्किन है कि रॉकी वहां अपना रुख कर सकता है रॉकी की एंट्री जब अमेरिका में होगी तो आखिर उसे किस तरह के दुश्मन मिलेंगे यह जौ आर्थर ने अपने पास के ही एक नाइट क्लब में काम करना शुरू किया था जो कि एक लोकल मॉप्स्टर द्वारा चलाई जा रही थी आर्थर ने वहां पे अपने जिंदगी के पहली चोरी कि जिसके बाद वो लोगों के घर में घुसकर भी चोरी करने लगा था आगी च जल्दी वो पकड़ा भी गया था जिसके बाद उसकी सजा में दो महीने और जुड़ गए थे आर्थर को 1920 में पेरोल पे रिलीस कर दिया गया था जिसके बाद वो दुबारे से शोल्स ट्रॉकिंग में काम करने लगा था जहां वो पहले भी काम करता था उस दौरान यूएस म नामी क्रिमिनल्स में जोडने में मदद की थी अब ये वही दौर था जब आर्थर का नाम डच शुल्स पढ़ गया था आगे जाकर शुल्स की किसी बात को लेकर शेपिंग कापनी से बहस हो गई थी जिस वजासे उसमें शुल्स ट्रॉकिंग को छोड़ दिया और उसके ब brutality को देखकर काफी इंपरेस हुआ शुल्स जब भी अपने टेमप को घोता था तो काफी जाढ़ ग्रेसिव बन जाता था शुल्स की सी क्वुहलिटी को देखकर जोई ने उसे अपना पार्टन बना लिया था इसे बात जोई और स journée मिलकर अपने आसपास को द्रिंकिश न वो लोग न्यूजर्सी में बने बीयर को खरीदते थे ट्रॉक पे जब ड्रिंक्स को लोट किया जाता था तो शुल्स को ड्राइविंग सीट पे गन लिए बैठ चाता था ताकि वो ट्रॉक को हाईजाकर से बचा सके तो दर्शक आपको क्या लगता है आगर किस तरह से शुल का नमबर वाइन दुश्मन कहा जाता था और उसका नाम है जॉन दिलिंजर्स जॉन का जनम 22 जैनुरी 1903 में इंडियाना में हुआ था उसे बच्पन में सब जॉन ही कहकर बुलाते थे लिकिन जैसे ही यह जवान हुआ इसका नाम जाक राबिट रग दिया गया था क्यूंक इने वहां सीठने के बाद ना उसका अमन वहां नहीं लगा और एक दिन सबसे छुप करना वहां से भी भाग जाता है फिर वापस अपने होम टाउन आ जाता है वापस आने के बाद उसने 1924 में बड़े अपरात की तरफ अपना पहला कदम रखा काफी समय से उसकी नजर इं उसका साथ नहीं दिया जैसे ही वो ग्रोसरी शॉप लूट कर वहां से भागने लगा पुलिस उसके पीछे पड़ी और काफी दूर पीछा करने के बाद वो पुलिस के हाथों लग जाता है और पुलिस उसे गिरफदार कर लेती है जेल में रहकर वो कई चोरों से मिलता है उनके experience को जानता है लेकिन अब उसका मनत जील में भी नहीं लग रहा था इसलिए कुछ दिनों वहां रहने के बाद वो जेल से फरार हो गया और अपनी गैंग को लेकर शिकागो भागा आया वो सभी शिकागो पहुत जाते हैं और वहां जॉन डिलिंजर अपनी गैंग को चोरी और डकेती के लिए ना ट्रेनिंग देना शुरू पर देता है लेकिन उन्होंने डिसाइड किया कि शिकागो में वह कोई चोटी मोटी चोरी नहीं करेंगे अब वसी दे बैंक पर अपना हाथ साफ करेंगे जॉन डिलिंजर उन सभी को बैंक लूटने की ट्रेनिंग लगा और फिर दीरे दीरे करके न वह अमेरिका के सभी चोटे बड़े बैंक को लूटने लगे और कुछी सालों में जॉन डिलिंजर और उसका गैंग अमेरिका का बैंक लूटने वाला सबसे बड़ा गैंग बन गया 1924 में जॉन डिलिंजर की मुलाकात बैरल से होती है और कोई भी जरिया नहीं है इसलिए उसमें अब यह डिसाइड किया कि अब वह अपनी वाइप की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक पॉमनेंट इंकम का इंतिजाम करेगा और उसने खुद के लिए एक नौकरी डून में शुरू कर दी शुरू आती समय में तो जॉन को कही नौकरी नहीं मिल रही थी क्योंकि वो नहीं ज्यादा पड़ा लिखा था और नहीं उसके पास कोई खास स्किल थी लेकिन फिर बहुत ढूंडने के बादना उसे एक सोफा बनाने वाली दुकान में नौकरी मिलती है उसका काम था लकडियों पर गद्दी लगाना इसी दौ 24 में उसके ही बास्केटबॉल टीम के एक मेंबर ने उससे बताया कि हर रोज एक दुकानदार पैसों से भरा हुआ बैग लेकर ना उनके ग्राउंड के सामने से गुजरता है पूरे दिन अच्छा खासा माल कमाने के बाद वो शाम को पैसे लेकर अपने घर जाता है ये बा बास्केटबॉल टीम का जो दूसरा प्लेयर था ना कुछ दूरी पर कार लेकर खड़ा होगा और जैसे ही जॉन दिलिंजर पैसे चीन कर उसके पास आएगा वो कार को तुईजी से चला देगा सो दाट पैसा लेते ही ना वो गाड़ी में बैठ जाए और वहां सिफ परार हो जाए जॉन के पास एक पिस्टल भी थी दुकानदार जब पैसे लेकर वहां से निकल रहा होता है ना तो जॉन उसके पास जाता है और उससे पैसे जो है वो छीडनने लगता है दुकानदार और वो जॉन से ना हाता पाई करने लगता है इसी दौरान जॉन की जो बंदुग होती है वो जमीन पर गिर जाती है और मौका पाते ही वो जो दुकानदार होता है वो पिस्टल को उठा लेता है और जॉन के उपर ट्रिगर करता है ये देखकर जौन ना डर जाता है और कार की तरफ भागने लगता है इसी शोर को सुनकर चौराई की पुलिस भी वहां आ जाती है जिसे देखकर कार में बैठा जो बासकेटबॉल टीम का प्लेयर है न वो डर जाता है उसे लगता है कि अगर पुलिस ने उसे पकड़ लिया तो उसका करियर खतम हो जाएगा साथी साथ उसे जेल में भी डाल दिया जाएगा इसी डर से वो कार लेकर भाग जाता है लेकिन जौन जो है वो पुलिस की गिरफ में आ जाता है जिसके बाद जॉन को कोट 20 साल की सजा सुना देता है जेल में उसकी मुलाकात हैरी और होमर से होती है साथ रहते उनकी बीचना अच्छी दोस्ती हो जाती है इसी दोरान 1933 में जॉन की सोतेली मा की मौत हो जाती है जिसके बाद उसे कुछ समय के लिए ना कोट द्वारा बेल मिल जाती है लेकिन उसने इस बेल का भी ना पूरा पाइदा उठाया और बाहर आते ही बहुत सारे हतियार और असलमों को एकटा करना शुरू कर दिया जेल में रहने के दोरान उसने अपनों अच्छा खासा कॉंटाक्ट वहां बना ही लिया था और उन्ही सोर्सेस के जरीए ना उसने अपने दोस्त हेंडरी और होमर के पास जेल में उन आतियारों को पहुचा दिया जिसके बाद वो दोनों भी जेल से बागने में कामियाब हो गए और अब तीनों ने मिलकरना एक गैंग बना दी जिसका नाम डिलिंजर गैंग था उन्होंने बहुत सी बड़ी बड़ी दुकानों को लूटा और लूटने के बाद बड़ी ही आसानी थे वो वहाँ से फरार हो जाते थे उनके इस लूट पार्ट से ना सरकार और ना गुरे दोनों ही परेशान थे पुलिस काफी समय से जॉन डिलिंजर की इस गैंग को ना पकरना चाह रही थी लेकिन हर बार वो लोग बच निकलने में कामयाब हो जाते थे अब ये केस फेडरल ब्यूरो आफ इन्वेस्टिकेशन यानि कि एफबियाई को सौपा दया पहरे तो FBI ने जॉन को पॉब्लिक एनिमी नंबर वन का खिताब दे दिया और फिर जॉन को पकरने के लिए अपने सोर्सिस को लगा दिया उन्होंने जॉन की वाइफ के दोस्त से कॉंटाक किया जिसके जरी उन्हें ये पता चला कि जॉन और उसकी वाइफ 22 जुलाइं 1934 क को मुवी देखने जाने वाली हैं इसी मौके का फायदा उठाते हुए पुलिस भी वहाँ पहुचती है जॉन शाम को अपनी वाइफ के साथ जब मुवी ठीटर से बहार आता है तो सामने खड़ी पुलिस मौका देखते ही उस पर फायरिंग शुरू कर देती है और बस इसी कैसी एक माफिया की स्टोरी से इंस्पायर होगी केजेएफ 3 की स्टोरी और आज की हमारी ये कहानी यहीं होती है खतम आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही मैं पुर्णमा लेती हूँ अब आप सभी से जाज़त ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेर करें साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें पूर फायदा उठा लीजे तो दोस्तों अब हम वापस आते हैं अपने टौपिक पर केजी अफ चैप्टर चू में सबसे बड़ा विलन अधिरा नहीं था कोई और ही था और अगर रॉकी उसने पहचान लेता तो रॉकी और केजी अफ कभी कष्ट नहीं होते तो कौन है वो असली विलन केजी अफ का? हम आपको बताते हैं लेकिन सबसे पहले जान लेते हैं कि अधीरा कौन था आपको बता दे दोस्तों कि अधीरा सूर्यवर्धन का भाई और गरुणा का चाचा था वो बहुत शक्तिशाली और निडर भी था और अधीरा का ऐसा बनने का कखारन वाईकिंग्स थे क्योंकि वो बचपन से ही वाईकिंग्स का फैन था इसलिए वो वाईकिंग्स कभीले की कुरूरता और नीती को अपना करके ताकतवर बन गया था और इसलिए अधीरा का लुक भी वाइकिंग से ही इंस्पाइड था खेर अधीरा चाहे कितनी भी ताकतवर बन जाए लेकिन वो अपने भाई के लिए बहुत ही ज्यादा इमानदार था दोस्तों जी हाँ आपको बता दें कि इसलिए सुर्यवर्धन को जब KGF मिला था तब अधीरा ने सुर्यवर्धन को काफी हेल्प की वो लोगों को जबर्दस्ती पकड़ कर लाता और KGF में माइनिंग करवाता था और जो कोई भी उसके या उसके भाई के खिलाब जाने की कोशिश करता उसे अधीरा अपनी तलवार से चुप करवा देता था जी हाँ दोस्तों क्यूंकि दया नाम का वर्ड तो अधीरा को बिलकुल भी पता ही नहीं था ये हम अधीरा के फेस टैटू से देख कर ही समझ सकते हैं मतब हम यहां से समझ सकते हैं कि अधीरा कौन था और कैसा था वो ताकतवर और लाशों का धेर लगाने वाला खुंखान जरूर था और गुंडा भी था पर वो अपने भाई सूर्य वर्धन के लिए बहुत ही ज़्यादा इमानदार यानि ओनेस था अब सवाल यहां यह आता है कि क्या सच में उसने गरुणा पर हामला करवाय था तो दोस्त उसका जवाब है ना बिलकुल नहीं अरे नहीं भाई हम सब में देखा था ना कि जब सूर्य वर्धन बिमार पड़ा हुआ था तब सूर्य वर्धन कहता है कि अधीरा को चाला की और गद्दारी नहीं आती इसलिए वो काफी पीछे रह गया तो जैसे इमानदारी से उसने अपने भाई के साथ दिया था वैसे ही अब वो गरुणा का साथ देगा तो यहां अधीरा ने भी एक शब्द बोले बिना अपने भाई की बात चुप चाप मान ली तो ऐसे कह सकते हैं कि वो अपने भाई के लिए बहुत ही मानदार था तो कैसे वो अपने भाई को दिया वादा तोड़कर गरुणा पर हमला करेगा बताओ तो अब सवाल आता है कि कौन था जिसने गरुणा पर अटैक किया और जब गरुणा ने अधीरा पर अटैक किया तो अधीरा वहां से कैसे बचा तो देखो जब से सूर्य वर्धन बिमार पड़ा था तब से एक पाखंडी चूरी चुपके अपनी चाल चल रहा था और किसी को भी इसकी खबर नहीं थी और वो है गुरु पांडियन जी हां दो और सारा इलजाम अधीरा के उपर लगाता है जबकि अधीरा को तो इस बात की खबर तक नहीं थी कोई भनक ही नहीं थी इसको और फिर गरुणा भी भड़का और उसने अधीरा के उपर हमला करवाया और यहां पर गुरु पांडिया ने वापस से अपनी चाल चलते हुए अधीरा को पहले ही कार से बाहर निकाल दिया इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि किसने करवाय था गरुणा पर हमला और अधीरा अभी तक जिन्दा आखिर कैसे था पर एक बात समझ नहीं आ रही है कि इतनी चाल चलने के बाद भी गुरु पांडियान को मिला क्या सिर्फ गो नहीं और भी कई सारे खेल खेले हैं जैसे रॉकी के बारे में एंड्रीव को बताकर उसे केजीएफ में भेजना केजीएफ में गरुडा को मारने के बाद अधीरा को बुलाना और केजीएफ के अंदर छुप करके घुसने का रास्ता तक बताना मतलब यह है दोस्तों कि अधीरा और गरुणा को बीच में उसके दरार आजाती है और आपको बताने कि इसी की वज़ह से रॉकी केजीएफ में आया और इसी की वज़ह से अधीरा वापस केजीएफ के अंदर गया मतलब सारे कांड का मास्ट माइन गुरू पांडया नहीं था तो अब सवाल आता है कि क्या सच में अधीरा को KGF का लालच था, तो जवाब है नहीं, अधीरा को KGF का कोई लालच नहीं था, क्योंकि अगर उसने KGF का लालच उसके अंदर होता, तो वो खुद गरुणा पर हमला करता और उससे ऐसे छीन लेता तुरंट, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, उसके जब गरुणा ने उससे उस पर हमला करवाया, तब भी उसने गरुणा पर हमला नहीं किया, और खुद ही अंडरग्राउंड हो गया, अब आपके माइंड में ये बात आरी होगी, कि जब गरुणा को लालच नहीं था, तो अधीरा क्यों KGF में आया, तो इसका जवाब है, कि जब तक अधीरा के अपने KGF पर राज कर रहे थे, तब तक अधीरा KGF में नहीं आया, जैसे ही रौकी जो बाहर वाला है, वहां आया, तो अपना हक वापस लेने के लिए अधीरा KGF आया, और शहीत हो गया, लेकिन आपको बता दे दोस्तों कि KGF को खत्म करने वाला गुरू पांडियन ही था, और अगर रौकी सही टाइम पर गुरू पांडियन जैसे साप को पहचान नहीं लेता, तो कभी भी KGF तबा नहीं होता, और ना ही उसको अपना सारा सोना लेकर समुंदर में जाना पड़ता, और ना ही रमिका सेन उसका कुछ बिगार सकती, और नहीं, रीना भी अभी मौत के मुँ में जाती और जिन्दा होती, और वो अपनी फैमली के साथ एक अच्छी लाइफ विता रहा होता, लेकिन ऐसा कुछ ना हो सका, और गुरू पांडिया ने KGF और रौकी को खत्म कर दिया, आपका इस पर क्या कहना है, हमें जरूर ऑफिस 2022 में मारी बाजी, क्या बॉल्वुट फिल्म को नहीं मिले जगा, हलो फ्रेंट्स मैं शूरूती और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा चैनल बॉलिग्रैन स्टूडियोज, दोस्तो साल 2022 अब खत्म होगा और नए साल की शुरुआत होगी, पर 2022 के आखर अब इन फिल्मों के नाम ही काफी है, ये बताने के लिए कि किस तरह का रिकॉर्ड बनाए गया, 900 क्रोर रुपीज से ज्यादा की कमाई की है, इन दोनों ही फिल्मों ने, उसके बाद थर्ड पोजीशन पर है हॉलिवुट के फिल्म आपतार, जिसने 15 डेस के अंदर ही 374 क् माई होने में ज्यादा टाइम नहीं है, इसके बाद दो है ऐसी और दमदार फिल्में है, जिन्होंने टॉप फाइब में अपनी जगा बना ली है, और वो है रिशब शेटी के फिल्म का अंतारा, और मनी रतनम के फिल्म पॉनियन सेलवन पार्ट वर, शिक्त पोजीशन पर है गंगुबाई, काठियरवाडी, और चौदवे नंबर पर है सारकारूवारी पाटा, और पंद्रवे पर है भीमलार नायक, अब टॉप फाइब में कहीं भी बॉलवड की कोई भी फिल्म हमें नजर नहीं आ रही, क्योंकि बॉलवड ने कोई धमाका किया ही नहीं, जिन से काफी ज्यादा एपस्पेक्टेशन्स थी, जैसे कि आमिर खान की लाल सिंग चढधा, अक्षे कुमार की समराज पृत्वी राज, वो कामयाब नहीं हो पाई, शम्शेरा चैसी बिग बजट फिल्म भी फेल हो गई, और इतना इने दोस्तों, बलकि चिरन जीवी की आचा कौन-कौन से बनते हैं, यह जानने के लिए, और जाते जाते इस वाले वीडियो को आपको कमेंट करके बताना है कि आपको कैसी लगी, और लाइक और शेर तो करी देना है, और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले, और मुझे यानि शूती को दीजे जाज़त, नमस्कार की अपनी सल्तनत थी, 2004 में डॉक्टर मनमोहन सिंग जी भारत के नए प्राइम मिनिस्टर बनी, सटे उन्नाव डिस्ट्रिक्ट के एक गेस्ट हाउस में समाजवादी पार्टी के बाहु बली, DMLC अजीद सिंग का जन्म दिन मनाया जा रहा था, देर रात तक अजीद सिंग की बर्थडे पार्टी चली, नशे में दूत गनर और अजीद सिंग के चेले हवा में फाइरिंग कर रहे थे, तब ही अचानक एक गोली स्विमिंग पूल के नसदीक बैठे अजीद सिंग के सिर को छेद कर बाहर निकल दे, वो समीन में लुडग गया, अब रंग में भंग पढ़ चुका था, खौरन अजीद सिंग को उठा कर इलाज के लिए कानपुर ले जाया गया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुगी थी, उस दौर में रमेश कालिया ने पूरे यूपी में आतंक मचा रखा था, कालिया की तलाश में लखनाओ पूलिस दलबल के साथ उनाओ के कई ठीकानों पर रेड करती थी, लेकिन हर जगा पूलिस को नकामी ही मिली, तब पूलिस को इम्तियास नाम एक बिल्डर ने कालिया के खिलाफ कंप्लेंड दी, उसने पूलिस को बताया कि कालिया उससे पांच लाख रुपे मांग रहा है, एसपी नवनीत ने फौरण उसे बुलाया, इधर पूलिस कालिया के खातमे का प्लान तयार कर रही थी, उधर कालिया बेफिक्र भूम रहा था, उसे नहीं पता था कि इम्तियाज की शक्ल में पूलिस को उसके खिलाफ एक तुरूप का इकका मिल चुका है, एसपी ने इम्तियाज के जरिए रमेश कालिया तक पहुँचने का प्लान बनाया, दसफरवरी 2005 को एसपी के कहने पर इम्तियाज ने कालिया को फोन पर कहा कि वो कुछ पैसे अभी देने को तयार है, इस पर कालिया ने उसे मिलने का टाइम दे दिया, बाचीत बेशक नॉर्मल थी लेकिन घबराहट में इम्तियाज की सांसे तेज हो चुकी थी, इम्तियाज इसलिए भी ज़्यादा घबराया हुआ था क्योंकि अब उसकी कालिया से मुलाकात का वक्त और जगा तैह हो चुकी थी, वो टाइम गा चुका था जब इम्तियाज को कालिया से मिलना था, एस पी ने इम्तियाज को बताया कि उसे डरना नहीं है, वो उसके साथ रहेंगे, शिकार पुलिस के जाल में फस्ता दिख रहा था, पुलिस में शूट आउट की तयारी शुरू कर ली, पुलिस टीम ने कालिया के ठिकाने तक जाने के लिए एक प्लान बनाया, और बारात की शकल में धीरे से पिर्डिंग को चारों और से घेर कर धावा बोलने का प्लान बनाया, पुलिस की टीम बाराती बनकर तीन अलग-अलग गाडियों में बैठ कर नील मत्था के लिए रवाना हो जाती है, इम्तियाज अपनी कार में पुलिस वालों से थोड़ा पहले रवाना होता है, इम्तियाज के पीछे पुलिस की बारात निकल पड़ती है, इम्तियाज कालिया के मकान में डरते डरते दाखिल होता है, कालिया और इम्तियाज के बीच बाचीत होती है, इम्तियाज अपनी जेब से नोटों की एक गड़ी निकाल कर कालिया हो देता है लेकिन रकम केवल 40,000 होती है इम्तियाज कालिया से सहम कर कहता है भाई कुस्ता की माफ ज्यादा इंतजाम नहीं हो सका बस इतना ही है इस बात से कालिया उखड़ जाता है वो नोटों की गड़ी इम्तियाज के मूँ पर दे मारता है और वो इम्तियाज को गालिया देना शुरू करता है तब ही बारातियों के भेश में आई पुलिस कमरे में घुसकर धावा बोल देती है करीब 20 मिनिट तक दोनों तरफ से गोली बारी होती है इस दोरान कालिया और उसके दो मुर्गे मौके पर ही मर जाते है इस खौफनाक एंकाउंटर में दो पुलिस वाले भी गोली लगने से जखमी हो जाते है और इसी के साथ पूरा होता है मिशन कालिया तो ये थी कालिया की कहानी वो सकता है कि ऐसे ही कोई किर्दार या कहानी का हिस्सा हमें आने वाली फिल्म केजी एफ चैप्टर 3 में देखने को मिले गैंक्स्टर जो रहता है अप टू डेट हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ वालिग्राड स्टूडियोज में वो वाच्चप पर लेता है मडर का कॉंट्रैक्ट जेल से ही कराता है मडर और पेस्बुक पर करता है कबूल नामा बिशनोई का पहलवानी में मन लगता है और वो पास के अखाडे में कुष्टी की प्रैक्टिस किया करता है उसने पहला गैंग कॉलिज में ही बनाया उसमें खिलाडियों से लेकर पुलिस वालों के बच्चे और लॉकल स्टूडिन्स चामिल थे फिर कई राज्जों में फैला लिया सिधु मुसेवाला को मरवाने के बाद अब वो सल्मान खान के पीछे पड़ा है लॉरेंश बिश्णोई ने फिल्म स्टार सल्मान खान को जान से मारने की धंकी दी थी काले हीरन का शिकार करने के मामले में उसने सल्मान की हत्या करने की धंकी दी थी बिश्णोई समाज काले हीरन के प्रती आस्ता रखता है काले हीरन को गोली मारने के मामले के बाद से बिश्णोई गुस्से में था उसने अपने साथी शूटर संपत नहरा को सल्मान खान को मारने के लिए भेजा था लेकिन संपत सफल नहीं हो सका लॉरेंस ने जनवरी 2018 में जोदपुर की एक अदालत में सल्मान खान को जान से मारने की धमकी दी लॉरेंस की सल्मान खान से नाराजगी का कारण है उनके द्वारा हीरन का शिकार करना लौरेंश ने धमकी दी कि वो सल्मान खान को हिरों के शिकार की सजा उसकी हत्या करके देगा लौरेंश ने सल्मान खान को सिर्फ धमकी नहीं दी बलकि उनकी हत्या के लिए दो बार शाफ शूटर भी मुंबई भेजे थे 2016 में बिशनोई पर एक कांग्रेस नेता की हत्या का आरोब था उसने फेस्बुक के जरिये मर्डर के जिम्मेदारी ली थी मगर लौरेंश बिशनोई को पहचान दी 2018 में पुलिस ने उसके साथ संपत को भी पकड़ा था संपत वही है जिसने खुलासा किया कि वो अभिनेता सल्मान खान की हत्या करने माना था सल्मान को मारने का काम उसे बिशनोई ने दिया था सल्मान खान को काला हिरन शिकार मामले में दोशी करार दिया गया था दरसक लॉरेंस खुद बिश्णोई समाद से है जिसके लिए काले हिरन पूजनिये हैं सल्मान खान की हत्या कर लॉरेंस बिश्णोई उन काले हिरनों की हत्या का बद्रा लेना चाहता था। साथ मिलकर रंगदारी, ड्रग तसकरी, जमीन कबजा और हत्याओं का अंजाम देता है। इनके निशाने पर बॉलिवूड सेलिबरिटीज, पंजाबी सिंगर्स और एक्टर्स होते हैं। बिश्णोई के इंटरनेशनल ड्रग ट्रेफिकर अमंदीक मुलतानी के साथ अच्छ मकोका के तहत जमानत मिलना बेहत मुश्किल हो जाता है। मकोका के तहत जाज ACP rank का उपीसर करता है। और DCP rank के सामने दिया गया बयान अदालत में मन्य होता है। और ऐसे ही एक गैंग्स्टर की कहानी लेकर आ रहे हैं। विजय किरंगदूर अपनी अगली फिल्म KGF3 में जिसमें एक ऐसा ही गैंग्स्टर हो सकता है, जिसके करेक्शन इंटरनेशनल ड्रग्स मगलर हो सकते हैं। आज की कहानी आपको कैसी लगी। और दाउद के केस में तो ऐसा बिल्कुल नहीं था। पैसो के दम पर दुनिया की नाक में दम करने वाला दाउद इब्राहिम शुरू से ऐसा नहीं था। दाउद एक बहुत ही गरीब परिवार से था, इसलिए उसे हमेशा अपनी जरूरतों को मानना पड़ता था। उसका बचपन में वो बेहद शांद सभाव का लड़का था। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा हुआ उसने चोरी, धोकादाडी और डेकैपी करना शुरू कर दिया। और वो एक गैंस्टर और डॉन बाशु दादा के गिरों में शामिल हो गया। और उसने बहुत चारे इल्लीग भागया था और तब से भारत की सरकार उसे ढून रही है। उसे इंडियन गवर्मेंट दुआरा 1993 के मुंबई हमलों के मास्टर माइट घोशित कर दिया गया था। दाउद ने अपने जीवन में बहुत सारे इल्लीगल बिजनस किये। जैसे कि आपको पहले ही बता चुके ह यानि उसे पकड़ पाने में वो असफल रही है। ना जाने वो आगे और कितने अपराद करेगा और आगे चलके कितने मासूमों को अपना शिकार बनाएगा। ऐसी एक गैंग्स्टर के कहानी लेकर आ रहे है विजे अपनी अगले फिल्म KGF 3 में जिसमें गैंग्स्टर ग आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बताएं निकली वोटर आइडी पर रजिस्टर है। को फ़र्जी वोटर आइडी काड के खिलाफ रजिस्टरेशन करने के मामले में मुक्तार अंसारी के खिलाव धे केस चल भी रहा है। दरसल उत्तर प्रदेश पुलिस अब माफिय डॉन मुक्तार अंसारी पर अपना शिकन जा और कसमे जा रही थी इसके लिए मुक्तार के खिलाव गांग्स्टर केस में चार्ज शीट दाखिल कर दी गई और उसे अरेस्ट भी कर लिया था साथ ही उसके केस को फास्ट राक करने के लिए कोट ने और भी कई कोशिशे कि वहीं पुलिस मुक्तार गांग के आठ दूसरे लोगों के साथ साथ सभी क्रिमिनल्स को वरेस्ट कर चुकी है और उनके सभी प्रॉपर्टी और सभी काले पैसे के बारे में इंफर्मेशन उठा रही है जिसे कुछ समय बाद जब्त भी कर लिया जाएगा अब तक पलिस गांग के चौर बदमाशों की 50 करोड से ज़्यादा की प्रॉपर्टी को जब्त करने में की कारवाई शुरू हो चुकी है यह सब इसलिए हो रहा है क्योंकि योगी सरकार अब गांग्स्टर के खिलाफ चुब बैटने वाली नहीं है उन्होंने हर किसी क्रिमिनल और हर किसी गांग्स्टर के बारे में पूरा ब्यूरो निकाल लिया है और वो कोई कोशिश करने वाले है कि वो ऐसे गांग्स्टर को अपने पुराने केसिस के लिए अंदर करवा दे चाहें वो अपराद उन्होंने साल पहले किया हो या फिर 20 साल पहले यही वज़ा है कि 27 मार्च 2000 को एक बार फिर से मुक्तार के गांग के खिलाब केज दर्ज किया गया और कुछ दिन पहले ही इनकी पूरी गांग को 10 साल की सजा सुनाई गए थी जसमें मुक्तार और मुक्तार का एक साथी है अब देखने वाले बात ये है कि ऐसे क्रिमनल से पॉलिटीशन बने हुए मुक्तार अंसारी काब फिर से क्राइम की जिन्डिके की और कदम बढ़ रहा है तो क्या होने वाला है इसके आगे गैस बार फिर से मुक्तार बच निकलेगा ये तो ठी मुक्तार अंसारी की कहानी लेकिन क्या लगता है आपको क्या केजिएफ चाप्टर 3 में भी हमें कुछ ऐसा ही गांग्स्टर और पॉलिटीशन की कहानी देखने को मिल सकती है अब ऐसी कहानिया दोस्तों हमें बहुत देखने को मिलती है लेकिन देखते हैं कि ऐसी कहानी के आमें के जब चाप्टर 3 में भी देखने को मिलेगी कौन है जॉन दिलिंगर नमस्कार दोस्तों मैं आपकी दोस्त और होस्त उशीन आपका स्वागत करती हूँ आपके ही पसंदीदा चानल बॉली रैज स्टूडियोज आज की ये कहानी में एक अमेरिकन क्रिमिनल की अमेरिका का एक ऐसा गैंस्टर जिसे अवाम का नंबर एक दुश्मन कहा जाता था और उसका नाम है जॉन डिलिंगर इसी दौरान 1933 में जॉन की सौतेली मा की मौत हो जा अच्छा खासा कॉंटैक्ट वहां बना लिया था और उनी सोर्सेस के जरिये अपने दोस्त हैंडरी और होमर के पास जेल में ही उसने अतियारों को पहुचा दिया जिसके बाद वह दोनों भी जेल से भागने में कामियाब हो गए और अब तीनों ने मिलकर एक नई गैंग जिसका नाम डिलिंगर गैंग था उन्होंने बहुत ही बड़ी बड़ी दुकानों को लूटा और लूटने के बाद बड़ी ही असानी से वह फरार हो जाते उनकी इस लूट पार्ट से सरकार और नागरिक दोनों ही परिशान थे पुलिस काफी समय से जॉन डिलिंगर की इस हिताब दे दिया और फिर जॉन को पकड़ने के लिए अपने सोर्स को लगा दिया उन्होंने जॉन की वाइफ के दोस्से कॉन्टाक किया जिसके जरिये उन्हें यह पता चला कि जॉन और उसकी वाइप 20 जुलाई 1934 मूवी देखने जाने वाले हैं इसी मौके का फाइदा हुए पुलिस वहां पहुच जाती है जॉन शाम को अपनी वाइफ के साथ जब मूवी थियेटर से बाहर आता है तो सामने खड़ी पुलिस मौका देखते ही उस पर फाइरिंग शुरू कर दे रही है और इसी तरह अमेरिकन पब्लिक के इस एनिमी की मौके पर ही मौत हो जा ही जाता था इसलिए मजबूरन पुलिस को उसे माने के लिए एंकाउंटर का सहारा लिना पड़ा बताया जा रहा है कि इस बार केजी एफ्ट्री में सुपर स्टार यार्ज जॉन बिलिंगर का ही किरदार निभाते नजर आएंगे और फिल्म में उन्हीं की कहानी को दर्श कि कैसे रॉकी ने फरहान पर भरोसा दिखाकर उसे फॉरण भेजा और किसी छोटे काम के लिए बल्कि अपने गोल्ड के बिजनस को बढ़ाने के लिए लेकिन फरहान ने गोल्ड के बिजनस के साथ साथ और भी कई ऐसी चीज़ें शुरू कर दी थी जिसकी वजह से वो बन सालार और उन सब क्राइम्स का जिम्मेदार बना रॉकी क्योंकि सालार का सारा गैर कानूनी काम और इलीगल बिजनस सब रॉकी के नाम से ही चलते थे और इसी वजह से रॉकी पर नजर पड़ी फॉरण के एक बड़े माफिया ग्यांग की जिसने सबसे पहले तो रॉकी को फोन करके ये खबर पहुंचाई कि उसके बिजनस की वज़ा से उन्हें काफी दिक्कत हो रही है जिसे उसे सुधारना होगा अभी तहली बार था कि रॉकी कि इसे में बिजनस के लिए टोका था तो वो सीधे सालार को फोन करता है और कहता है मैंने तुझे वहाँ पने बिजनस से तकलीफ हो रही है अब इसके जवाब में सालारों से कहता है पता नहीं भाई मैं बिजनस को बड़े लेवल पर संभालता हूं ये छोटे मोटे गुंडों को इसे कोई तकलीफ होती है तो मेरा ध्यान नहीं जाता पिस सुनते ही रॉकी उसे सिर्फ एक बात ही कहत था क्योंकि उसे लगता है कि फरहान है सब कुछ संभाल लेगा लेकिन सचाई तो कुछ औरी थी वहां अब सालार बन चुका था और उसे अपने नाम को एक ब्रांट बनाना था जिसके लिए वह एक तीर से दो निशाने लगाना चाहता था जिसमें पहला निशाना था दु रोकी की तरह उसके भी कुछ उसूल थे जो उसे किसी फेकी हुई चीज को उठाने से इंकार करते थे इसलिए सालार ने प्लान बनाया अंडर वर्ड माफिया से रोकी को मरपाने का वो बतले में उन्हें रोकी का आधा बिसमेस दे देता और उसे अंडर वर्ड में सिर्फ एक नाम चाहिए था अंडर वर्ड पर राज करने वाला और रोकी को मारने वाला सालार लेकिन इसके साथ ही वो अपना दूसरा पीर चला रहा था खुद माफिया ग्यांग पर जो एक तरह फूर रोकी को मारेगी और सालार द्वारा रोकी की सेना भड़काएगी और उन्हे KGF भी उसकी और Underworld भी लेकिन अब क्या वो अपने इन सपनों को पूरा कर पाएगा क्या रोगी को मारना सच में इतना होगा आसान अब सवाल तो वेल दोस्तों बहुत सारे हैं I'm sure मेरी तरह आप लोग भी बहुत क्या होगा अक्सर लोगों में चर्चा का विश्य बना रहता है कभी यहां के लोगों की ठाट बात की चचर्चे होते हैं तो कभी यहां की सुंदर्ता की दुबई के कड़े कानून भी अक्सर चर्चा का विश्य बने रहते हैं जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि दुबई द तेल के साथ साथ सोने का एक्सपोस भी विश्व में ज्यादा करता है। याद से नहीं बलकि काफी समय पहले से दुबई सोने और तेल के लिए फेमस है। बात उन नई सोई क्याती की है जब के जीएफ के रौकी ने इनायत खलील से हाथ मिलाया और अपना सारा सोना सारा सोना दुबई भेज दिया। कहने, सोने से जड़ी गाड़िया और इसके अलावा सोने के बरतन भी मौजूद है। इन्हीं कारणों से दुबई को सिटी और कोल्ट कहा जाता है। बताते विश्व में कुल सोने के व्यापार में 30 प्रतीशत हिस्ता केवल दुबई का है। यहां प्रती वर्ष 1200 से ज्यादा सोने का नियारत यानी की एक्सपोर्ट किया जाता है। इसी कारण से यहां वर्तमान में 4000 से ज्यादा सोने के व्यापार पर आधारत कंपनी इस्ताबलेश्ट है। है इसलिए दुबई में भारते निवेश भी ज्यादा है। इसी कारिफ से दुबई के सोना बाजार में सबसे ज्यादा खरीदार भारत से आते हैं। भारत के बाहर भी यहां मुख्य रूप से पाकिस्तानी, ब्रिटिश, साउधी अरेबियन, ओमानी और किनादियन लोग भी सोना खरीदने आते हैं वास्तव में दुबई के पास बहुत ज्यादा सोने की खाने नहीं है लेकिन दुबई हर साल भारी मातरा में दक्षन अफरिका से कच्चा सोना खरीदता है जिसकी बात रौकी ने भी केजिफ्टू में इनायत खलील के साथ की थी इस सोने को शुद करके यहां भारी मातरा में सोना बेचा जाता है समय के साथ दुबई ने अपना सोने का व्यपार बहुत बड़ा कर लिया है और परिनाम स्वरूप वर्तिमान में यहां हजार से ज्यादा सोने की बड़ी बड़ी दुकाने मौजूद है दुबई के इस पूरे सोना बजार को गोल्ड सुक भी कहा जाता है जो हमी KGF3 में देखने को मिल सकती है दुबई में रॉकिंग स्टार रॉकी ने कैसे अपने इंपायर को बढ़ावा दिया और कैसे रॉकी गोल्ड सुक का हसा बना जाने के लिए देखते रहें बॉलिग्रास स्टोडियोज हम पर मिलेंगे एक नई और चटपरी विडियो के साथ अपने खुश रहें और सेफ रहें बगाई नमत्का स्वागत आप सभी का हमारी आज की इस वीडियो में 15 परवरी 2003 को दुनिया की हिस्ट्री की सबसे बड़ी रॉबरी हुई थी दोस्तों ये रॉबरी बेलजियर में हुई थी जिसमें पैसे नहीं बल्कि जोना चांदी और हीरे चुटाए गए थे जिसे चोरों को 10 करोड से भी ज्यादा का प्रॉफिट हुआ था बेलजियर में डायमेंड और बोल की जूलरी में फ्लोर की नीचे बेस्मेंट के लॉकर रूम में रखी हुई थी जहांकि सेक्यूरिटी फिल्कुल टाई थी और इतनी सेक्यूरिटी होने के बाद भी चोरी हुई कैसे वो जानने के लिए हमें 2000 के सार में जाना होगा चोरी के तीम साल पहले लियोनाडो बैटलो ने 700 डॉलर्स पर मन्त पर डायमेंड वर्ड सेंटर में एक ओफिस रेंट पर लिया था ताकि वो वहाँ के एंप्लोईज, मानेजर और बाकी लोगों का भरोसा जीच सके लियोनाडो ने 3 साल तक माहा पर as a worker काम किया कुछ समय तक माहा पर टेनेंट यानि की खिरायदार बनने के बाद लियोनाडो को 24x7 की डायमेंड सेंटर आकसेस की मिल गए जिसका मतलब है कि लियोनाडो अब किसी भी समय डायमेंड सेंटर से आजा सकता था वो भी बना किसी की permission के इसके साथ ही उसे वॉल्ड की access की भी मिल गए अब वॉल्ड में भी कभी आजा सकता था ताकि वो अपनी डायमेंड स्टोर कर सके लेकिन लियोनाडो का प्लान खुद के डायमेंड स्टोर करने का नहीं कि दोसरों के डायमेंड को चुराने का था ताकि किसी को भी पता ना चल सके और वो असानी से डायमेंड सेंटर के अंदर की हर एक चीज को रिकॉर्ड कर सके लियोनाडो ये भी चांता था कि वो इतनी बड़ी चोरी अकेले नहीं कर पाएगा इसलिए उसने पाश लोगों की टीम बनाए लियोनाडो दिन भर डायमेंड सेंटर के अंदर चीजे रिकॉर्ड करता और उ वसी को देख कर रॉबरी की फ्लादिंग करने लगे हो दो फेबरी दो हजार टीन तक उनका फ्लान फूरी तरह से तयार था और अब समय था फ्लान को एक्जिक्यूट करने का चोरी से एक दिर पहले लियोनाडो हमेशा ही तरह तार्फ तार्मिन सेंटर जाता है सबसे पहले उन्होंने एक कारेंट पली और डायमेशा ही पहुचे जिसके बाद लियोनाडो के अलावा बाकी सब एक लाड़र की मदद से बाकग्राउंड गार्डन से डायमेशा ही बालकणी पर चड़े अब सबसे पहले उन्होंने बेस्मेंट के सभी क्यामरा पर ब्लाक शॉट चड़ा दिया वॉल्ट के डोर पर एक माग्नेटिक लॉक था जुसे डील करने के लिए उन्होंने एक अलुमिनियम प्लेट जुस पर हेवी डबल टेप लगा हुआ था उस अलुमिनियम प्लेट क मदद से वॉल्ट के स्क्रू को खोला और उसे भी डियाक्टिवेट कर दिया और क्योंके लियोनाडो को वॉल्ट के लॉक के बारे में पता था इसलिए वो एजिली उसे भी खोल लेता है लॉक खोलने के बार उस गैंग ने वॉल्ट के अंदर की लाइट को फुचॉप कर जिस्ते की सारे सेंसर आटोमाटिकली बंद हो जाए और गैंग ने सारे गोल्ड और डायमेंड को बाग्स में भरा और उसे लेकर वालकनी की मदद से ही बाहर आ गए और वहां से फरार भी हो गए पूरी हाइस के दौरान सब में प्लास्टिक के गलफ तहने थे जिसके बज़ह से किसी के भी फिंडर फ्रिंस नहीं मिले बाद में अगले दिन लियोनाडो हमेशा की तरह डायमेंड सेंटर आता है और चोरी को देखकर शौप ढूने की आक्टिंग करता है अरे भई जब चोर जल्दी रिलीज होने वाली बड़ी टॉलिवड मूवी के जीएफ चाप्टर 3 की कहानी कुछ ऐसे आगे बढ़ने वाली है तो अब रमिका का खट पाने के बाद रौकी भी जंग के लिए तैयार हो जाता है लेकिन हैरानी की बात यह होती है कि वो जंग के लिए बस खुद को और अपने एक साथी को ही तैयार कर रहा होता है वो किसी और को लड़ाई में शामल करना नहीं चाहता और खुद अपनी जंग जीतेगा अब शाम होने लगती है शाम के समय भारी बारिश का महौल हो जाता है और जैसे तेज आंधी आ रही होती है रमिका ठीक साथ बज़ गेटवे आफ इंडिया के बाहर रौकी का इंतजार करती है ठीक साथ बचकर पाच मिनट पर रौकी वहां अपने साथी के साथ आता है और यहां रिवील होता है कि आखिर रौकी का ये स्पेशल साथी कौन है तो दोस्तो रौकी के साथ पूरे समय सलार होता है जो इस वक्त सारा काम समालता है और पूरे समय बिना कुछ बोले बस रौकी की आग्याओ का पालन कर रहा होता है अब आपने सामने होते हैं रौकी सलार और रमिका और भगीरा भारी बारिश में दोनों टीम्स के सामने खड़े होते ही बिजली चमकने लगती है और रमेका बिना कुछ बोले अपना हाथ समुद्र की तरफ पॉइंट करती है समुद्र में एक शिप खड़ी होती है और उसे कपड़े से ढखा हुआ होता है उस पर कुछ लोग भी सवार होते हैं जो कि रमेका के आखों के इशारे पर उस कपड़े को हटाते हैं और रॉकी ये देखकर हैरान हो जाता है कि उस शिप में उसका सारा सोना होता है यहां रॉकी की हवा टाइट हो जाती है तुम्हारा सारा सोना डुबाला पिछली बार नाकामयाब रह गया लो इस बर मैंने तुम्हारा काम आसान कर दिया अब तुम्हारी जंग मुझ से नहीं इस समुदर से है जाओ बचा सको तो बचा लो अपनी अमानत और रौकी और सलार भागते हुए समुदर तक जाते हैं और कोशिश करते हैं कि शिप तक चड़ सके लेकिन असल में वो ऐसा कर नहीं पाते कि तभी शिप से ही एक आदमी नीचे एक छोड़ी सी बोट में आकर रौकी और सलार को अपने साथ उपर ले आता है वो आदमी रमिका की टीम का होता है पर रौकी ने उसे पहले ही अपनी तरफ कर लिया था और रौकी और सलार शिप पर सवार हो जाते हैं जिसके बाद सारा सोना उनका हो जाता है और वो वहां से उसकी बड़ी शिप पर रवाना हो जाते हैं और रमिका सेन बस देखती रह जाती है तो दोस्तों आपके अनुसार इस कहानी में और क्या क्या ट्विस्टान टर्न जा सकते हैं हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बिताइएगा आज के लिए इतना ही ऐसी ही और इंटरिस्टिंग अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज को हलो गाइज वल्कम बाक टो यो फेवरेट यूटी उप चैनल वॉलिग्राद स्टूडियोज दोस्तों किसे मालूम था कि अफगानिस्तान के गाउं में जन्मा साधारन सा एक लड़का आगे जाके मुंबई का माफिया डॉन बनेगा जी हाँ आज की कहानी है करीम लाला के बारे में करीम लाला के बचपन का नाम करीम शेक था करीम लाला 1920 के दशक में अफगानिस्तान से मुंबई आया वो बहुत गरीब परिवासे था मुंबई में उनका परिवास साउथ बॉंबे के सबसे घनी अबादी वाले इलाके भिंडी बजार के पास बस गया शायद मुंबई आने से पहलो से खुद को भी ये मालूम नहीं था कि वो एक गैंक्स्टर बन जाएगा लेकिन यहां की चका चॉन ने एक मामुली इंसान को गैंक्स्टर में तब दील कर दिया और मुंबई आने के बाद उसका गैंक्स्टर करियर शुरू हुआ पहले उसने मुंबई गुरी में अपना काम करना शुरू किया और फिर बाद में बठान के गिरो में शामिल हो गया जिसमें मारबाडी और गुजराती जम्मिंदारों और वैपारियों के लिए इल्लिगल वसूली एजेंट के रूप में काम करना शुरू किया और यहीं से उसका करीम शेख से करीम डाला बनने का सफर शुरू हुआ दोस्तो लारा ने जल्दी बठान गैंग का चीप बनने के लिए अपने काम का दाइरा बढ़ा दिया और अब वो कॉंट्राक किलिंग, केडनापिंग और जबरन बसूली भी करने लगा और धीरे धीरे वो अपने काम में परफेक्ट हो गया और उसका ये वैपार भी बढ़ता गया लेकिन इससे उसके साथ ही हाजी मस्तान और वरदराजन जलने लगे और उनके बीच विनाश की लड़ाई शुरू हो गई फीर्टीनों ने साथ मिलकर अपने काम और स्थान का विभाजन किया अपने समय में लाला के संबन बॉलिवूर्ट सलिबिटी से काफी अच्छे थे वो अकसर बड़ी हस्तियों को ईद और पाटियों में बुलाया करता था 1970 से 80 के दशक में बॉलिवूर्ट सलिबिटी से उसके जम्मन कावी बढ़ने लगे थे करीन लाला के बहुत इलिगल बिजनेस थे पर अपने साथियों की तुलान उसका जीवन काफी साथ भी भरा था लेकिन परवे बिजनेस में उसकी बराबरी कोई नहीं कर सका इतने बड़े बड़े इलिगल बिजनेस करने के बाद भी भारत की सरकार उसे कभी पकड़ नहीं पाई और ऐसे एक गैंग्स्टर की कहानी लेकर आ रहे है विजय करंगदू अपनी अगली फिल्म केजीव 3 में जिसमें कि एक गैंग्स्टर गोल्ड की इलिगल समगलिंग करके एक बहुत बड़ा कारोबार खड़ा कर लेता है विजय द्वारा प्रड्यूस की गई केजी अफ प्रैंचाइजी बहुत हिट रही थी और लोगों को काफी पसंद आई थी वैसे इस फिल्म के स्टोड़ी को समझना थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन जब मेकर्स ने केजी ये पार्ट टू रिलीस की तब इस फिल्म की स्टोड़ी डाइर ओडियंस को जादा क्लियर हूँ और अब इसका थर्ड पार्ट भी आने वाला है जिसके लिए ओडियंस में काफी क्रेज देखने को मल रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि हमारे बाहु पली यानि की प्रभास बिस फिल्म का हिस्ता बनने वाले है और ऐसे मिस फिल्म के एकसाइटमेंट और भी बढ़ जाती ह उन से करोडों तक यूँ तो हमने ऐसे कई बिजनेस मैन और ऐसे कई लोगों की कहानिया तो सुनी जो कि छोटे शहरों से लेकर अपने आपको करोड़ पती के दरजे तक लेगा लेकिन अगर एक ऐसे आदमी के बारे में जाना जाए जो कि काफी ज्यादा अजीब माना जात जिसने कई ऐसी डील की जो कि काफी ज्यादा आम डील मानी जाती है लेकिन इसके बाद भी उसको काफी ज्यादा फायदा हुआ बचपन से ही तिमोथी डेक्स्टर अपने आपको काफी ज्यादा माहिर और लेजनरी समझा करता था उसने आच साल की उमर में स्कूल छोड़ और यह फैसला किया कि वो कारोबार में हिससा लेकर पैसा कमाएगा अपनी शिरुआत करने के लिए उसने कोईले का साथ ही जी हां डेक्स्टर अपने शहर में कोईला बेचा करता था जहां शिरुआत में कोईला बेच कर उसे फायदा तो होता था लेकिन कोई बहुत बेचनी शुरू कर दिया ऐसी चोटी चोटी चीजों को बेचना शुरू करने के बाद उसने खुब टॉलत कमाई वो एक अनपड़ आदमी से करोर पती बन बैठा जैसे यह उसके आसपास के लोगों को यू पता चला कि वाकई में एसी चोटी-चोटी चीजों को बेच कर कित सलहा देने के बाद उन्हें लगा कि डेक्श्चर अपने सारे पैस दर लोटा देगा और उस शहर को छोड़कर कहीं और चला जाएगा कि वो खाना बनाने के बरतनों को खरीदे और उन्हें बेचना शुरू करे ऐसा कहने पर उसने 40,000 ऐसे बरतनों को खरीद लिया और दौलत बढ़ती ही गई सभी को ये लगने लगा कि डेक्श्चर एक पागल इंसान है लेकिन वाकई में उसे बिजनेस करना आता था और वो चोटे से चोटे सामान को बेचने में भी शर्म नहीं करता था कुछ ऐसी ही उसने चोटे से किसान के पनिवार से लेकर अपने आप इंडिया का सबसे बड़ा प्राइवेट कमेर्शिल पोड ये 1998 में खुला था जिससे पहले देश में सिर्फ एक और पोर्ट था पिपवाव बड़े-बड़े स्टोर्स हाउजेस बड़ी-बड़ी गारिया बड़े-बड़े कार्गो शिप्स सभी यहीं रहती है अफ्रीक प्राइशल कंट्रोल मशीन से किया जाता है ऐसे में पोर्ट ऑपरेटर को चार्जर मिलते हैं जिससे कोट की मेंटेनेंज भी होती है और ऑपरेशन भी चलते रहते हैं अलग-अलग तरीके की मशीन जैसे ग्राज शीट अनलोड़र और मोबील हारबर क्रेंज का इस्तमाल क किया जाता है जिससे सामान उतारा और चड़ाया जाता है अब यह मशीन बड़े-बड़े इंजीनियर्स बनाते हैं और तो और इसके खास देख रेक भी की जाती है ताकि कोई हाथसा न हो जाए इतनी बड़ी मशीन का फायदा ही यह है कि ज्यादा से ज्यादा काम होता है और वो भी कम से कम वक्त में इसलिए ही तो मुद्रा पोर्ट सबसे बड़ा ऑपरेशनल पोर्ट है इंडिया का ऐसे में बड़ी-बड़ी कास बड़े-बड़े कंसाइन्मेंट सभी के सभी यही आते हैं इतना ही नहीं इस सिस्टम में इतनी टाइट सिक्यूरिटी होती है क इस तभी सामान के लिए अपने अपने वेरहाउजेस बने हों ऐसे में हर तरीकी का सामान तब तक स्टोर किया जाता है जब तक authorized collector आवकर सामान लेकर नहीं जाता है यह सामान को छोटा मोटा ओर्डर नहीं होता बलकि बड़े-बड़े बिजनेस वालों का raw material होता है तो कभ इसी पोर्ट से रवाना होता है खास scanning और verification के बाद यह सामान लोड किया जाता है यह scanners काफी strong होते हैं और इनकी rays बेलकुल penetrate हो जाती है इसलिए ही smuggling के chances यहां पर कम होते हैं आखिर port operator क्यों ही अपना धंदा बंद करवाना चाहेंगे इसके अलावा सब को पता है कि सिर्फ एक से चेकिंग नहीं होती बल्कि multiple checkpoints होते हैं इसलिए ही रास्ते से smuggling करवाना काफी मुश्किल होता है कोई बड़ा आदमी ही जो system में हो वही सिर्फ इसे आसानी से निकलवा सकता है बाकी तो इस रास्ते से तसकरी करवा पाना मुश्किल है बस यह गुथी KGF में Rocky भाई कैसे solve करते हैं यह देखने को बल सकता है जमीन के नीचे से हुई robbery नमस्कार दोस्तों मैं आपकी दोस्तों और होस्तों शीन आपका स्वागत करती हूं आपके ही पसंदिदा चानल बॉलिगार्ज स्टूडियोज में यह कहानी है ब्राजील की आठ ऑगस्ट 2005 को Monday morning जब बैं के वॉल्ट को चेक किया तो उनके हो शुर गई वॉल्ट के ग्राउंड में एक बहुत बड़ा सा होल था और वॉल्ट में रखे सारे पैसे गायब हो चुके थे बैंक में होने वाली वो चोरी आज तक दुनिया में होने वाली सबसे बड़ी चोरियों में शामिल हो गई है इतनी बड़ी चोरी थी कि इसको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया ब्राजील के फोर्ट लेजा में अफरात आमबार शहर के बीच में विशाल बिल्डिंग है जिसे सेंट्रल बैंक ऑफ ब्राजील कहते हैं यह वो बिल्डिंग है जो ब्रा पुलिस यह सोचने लगती है कि अगर बैंक के वॉल्ड को तोड़ कर यह चोरी की गए है तो बैंक के अलारां काम क्यों नहीं कि ब्राजील के सबसे बड़े बैंक में इतनी सीक्योर्टी होने के बाद भी इतनी बड़ी चोरी कैसे हो गए उस समय बैंक पैसो से भरा था क्य लेकिन बैंक की तरफ से ना ही पुराने नोटों का कोई रिकॉर्ड रखा जा रहा था और ना ही उनके सीरियल नंबर नोट किये जा रहे थे और शायद चोरों को ये बात पता थी क्योंकि उन्होंने बैंक के केवल पुराने नोट ही चुराए थे जो करीब तीन अरब 15 करोड रुपे के थे भले ये चोरी ओगस्त में की गई हो लेकिन चोरों का एक गैंक पांच महीने पहले यानि की मार्च सही चोरी के प्लानिंग करने लगे थे इस प्लान का मास्टर माइंड था लूइस फर्नांडो रिबियरो जिसने जर्मन के एक क्रिमिनल एलमाओ को अपना प ग्रुप का हर एक मेंबर अपने अपने काम में माहिर था कोई इंजीनियर था जिसने के वर्ट तक के रस्ते का मैप बनाया था तो कोई खुदाई नी और कुछ मैथमेटिक्स में एक्सपर्ट थे उन्होंने पहले ही एक सेक्योरिटी गाड को अपने प्लान में शामिल कर लिए था वह सेक्योरिटि गाड एक प्यांने के पुरिशेंचल है और फिर उसने अपने गृप के लोगों को भी उसी गर में बोला लिया और वह चोर बैंक तक पहुचने के लिए जमीन के 13 मीटर नीचे एक टरनल का निर्मान करने लगे उन्होंने इसलिए प्लांट का बिजनस खोला था ताकि लोगों को लगे कि यह मिटी बेचने के लिए मंगाए गई बल्कि असलियत तो यह थी कि वो मिटी टरनल के अंदर से निकल रही थी इसी के साथ ही जिस घर में रह रहे थे उसमें उनके फिंगर प्रेंट्स ना आए इसलिए उन्होंने घर के दिवारों पर जले हुए चोने को लगा दिया चोरों ने अपनी शौप के लिए एक सिक्यूर्टी रखा था जो कि ब्राजील का एक जाना माना सिक्यूर्टी गार्ड है और वो उनकी शौप और इसी तरह की स्टोरी होने वाली है केजी अफ्री की वेल्कम टू बॉलिग्राड स्टोरियोस और आजन जानेंगे केजी अफ्री से जुड़े इंट्रस्टिंग पाक्स जस्ट दीप सिंग उफ जगू भगवान पूरिया पंजाब के खुनकार गैंस्टेज में सी एक है उसे पंजाब में एक सुपारी केंग के नाम से भी जाना जाता है लेकिन वो बच्पन से एहजा नहीं था दोस्तो उसने बहुती छोटी उम्र में अपने पिता को खो दिया जिसके चलते उसके जीवन में काफी उतार चड़ाव यानि की अपसें डाउन जाए वो पंजाब और कुछ बुरी आधितों ने उसे गांग्स्टर बना दिया जोस्ती पहले एक कबड़ी प्लियर हुआ करता था और वो बहुत अच्छी कबड़ी खेलता था वो अपने कबड़ी के लिए अपने आसपास के गाउं में बहुत ज्यादा मश्यूर था और वो अपने गाउं क आसपास के कबड़ी प्लियर के साथ मिलकर अक्सर कबड़ी का नाच आयोजित करता था और इसलिए वो वहां के गांग्स्टर के बीच में काफी देमस था धीरे धीरे वो कबड़ी के फील्ड में बढ़ता चला गया और तरक्की करता गया लेकिन कुछ समय बाद जस्दीप अपने खेल से खुश नहीं था वो पैसे कमाना चाहता था और कुछ बड़ा करना चाहता था इसलिए वो और उसके कुछ कबड़ी दोस्त कुछ लोकल कॉलिटिशन के पंटाक में आये और उनके लिए काम उन्होंने करना शुरू कर दिया जस्दीप और उसके गिरों ने ध पहली बार था जब उस पर मोजर का आरोप लग गया और फिर उसे गिरफतार कर लिया गया पर कुछ दिनों बात जस्दीप चेल से भाग निकला और उसने बाहर आके फिर से अपने कॉंटाक्स बनाने शुरू कर दिये और ऐसे ही धीरे धीरे उसने अपनी जान पहचान स्मगलिंग करके एक बहुत बड़ा कारोबार खड़ा कर सकता है यूदो हम जब भी एक गैंग्स्टर के बारे में सोचते हैं तो हमें खुंखार आदमी का चेहरा सामने हमेशा नजर आता है लेकिन ऐसा कई बार होता है कि आपका दुश्मन और ऐसे ही किसी गैंग्स्टर क अपना कमाल सब को दिखाया पहली नजर में आपको जडेजा को देखकर ऐसा नहीं लएगा कि ये एक बहुत शातिर गैंग्स्टर हो सकती है उनकी शकल एकदम प्यारी सी गुजराती औरत के जैसी है लेकिन उनकी मौत के सालों बाद भी आज भी पोरबंदर राजकोट वा करते थे एक मिल में एक बहुत ही दिल दहला देने वाली मर्डर का शिकार बने उन्होंने ये फैसला किया कि अपने पती का बदला लेने के लिए वो पुलिस के पास नहीं जाएगी क्योंकि हो सकता है कि आम से मिल में काम करने वाले आदमी की मौत पुलिस के लिए बहुत ब नहीं है कि वो बदला लेना नहीं जानती वो काठिया बार इलाके में माफिया क्वीन के नाम से जानी गई और अंडर वर्ल्ड में खुश गई वो अंडर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा मशूर औरतों में से एक मानी जाती है यही नहीं बलकि क्राइम और बदले की इस दुन भाई पटेल की काफी करीबी दोस्त भी थी इस गैंग्स्टर ने पूरी दुनिया को ये दिखा दिया कि वो जो चाहे कर सकती है और अपने पती के बदले से अंडर वर्ल्ड में अपना नाम फैला दिया उनकी लाइफ से हमें इंस्पाइड एक बहुत मशूर फिल्म भी बायर कर सकती है तो क्या लगता है आपको क्या के जी एफ चाप्टर फ्री में भी हमें कोई ऐसी ही लेडी गैंक्स्टर की कहानी देखने को मिलेगी हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताएं और देखते रहे हमारे चानल बॉलिग्राद स्टूडियो एक प्यून बना गोल्ड स्मगलर ये कहानी है अंडर वर्ड डॉन टाइगर मेंमॉन की जिसका जन 1960 में मुंबई के अली रोड इलाके में इबराहिम मुश्ताक अब्दूर रजाक नदीम मेंमॉन के तौर पे हुआ था इबराहिम के परिवार में माता पिता के लावा होद खराब थी इसलिए 10 तक पढ़ने के बाद उसने बैंक में प्यून की नौकरी करनी शुरू कर दी हाला कि ये नौकरी ज्यादा दिन तक नहीं तिकी क्योंकि इबराहिम के काम को लेकर बैंक के मैनेजर से जगड़ा हो गया इबराहिम प्यून की चुटने के बाद जिसके बाद इबराहिम गोल की स्मगलिंग में याकूप का काम देखनी लगा कुछी सालों के अंदर इबराहिम की दोस्ती पाकिस्तान की समगलर तौफिक से हो गया जिसके बाद इबराहिम जल्दी एक बड़ा नाम बन गया अपने काम को लेकर एक मजबूत पलैन और मगलिंग से कमाए हुए पैसो से इबराहिम ने मुंबई में कुछ इलेक्रिक की दुकानों की शुरुआत की लेकिन 1992 में हुए मुंबई दंगे में इबराहिम की दुकानों में तोड़ फोड़ कर दी गए जिसके बाद वो कफी ज्यादा घुसा हो गया और उसने महिनों 14 मार्च 1993 में मुंबई में बंधमाकों को अंजाम ये देश का सबसे खतरनाक धमाका था जिसका मास्टरमाइन इबराहिम एक टाइगर मेमौन था इस धमाके में दावद इबराहिम ने विसपोटक सामगरी और वेपन्स की फंडिंग की थी जबकि इस पूरे धमाके को अजाम इबराहिम ने अपने भाई याकोब मैनन के साथ मिलकर किया था इस धमाके के बाद टाइल और देश छोड़कर भाग गया बाग में इंडियन इंटेलिजन्स एजिंसी को इबराहिम के पाकिस्तान के कराची में होने का पता चला इबराहिम आज भी इंडियन खुफ पूरी जिब्मेदारी उठाए और साथ ही अपने आसपास के सभी लोगों में अपना डर बनाये रखे ऐसा बनना कोई आसान काम नहीं है जहां जहां फिल्मों में हमें ऐसे ही कई गैंस्टर देखने को मिल चुके हैं जो कि शायद से हसी मजाक वाले किरदार दिखाए गए वहीं असल जिंदगी में एक गैंक चलाना और उसके साथ अपने दुश्वनों से आगे रहना एक बहुत मुश्किल काम है लेकिन एक ऐसी फीमेल गैंक्स्टर रहे चुकी है जिसने ये साबित कर दिया कि वो किसी से डरती रही थी दरसल अमर नायक नाम का एक ऐसा गैंक्स के साथ फस गया जब उसके इस हालत का उसके भाई को पता चला तो अबर नायक का भाई जो की लंदन में एक पड़ा लिखा बैंकर हुआ करता था वापस इंडिया लोटाया और उसने अपने भाई के गैंक को संभालने का फैसला किया उसका नाम अश्विन नायक था और अथी जो किसी से नहीं डरती थी और वो अपने गैंक को सबसे बड़ा और सबसे ताकतवर बनाने के लिए बहुत ज़्यादा जुनूर डरती थी कुछ समय बाद अश्विन नायक और नीता ने अपने गैंक को काफी बड़े लेवल तक पहुँचा दिया और साथ ही में उनके दुश्वन भी बहुत बड़े हुए एक बार एक ऐसे अटाक में अश्विन नायक को टार्गेट किया गया जुसके बाद अश्विन को एक गोली लगी और उसे देश भी छोड़ना पड़ा उसके जाने के बाद उसकी बीवी ने अकेले पूरी गैंक की जिम्मेदारी संभाल ली और नीता का नाम और बुलंद हो गया लेकिन अश्विन को ये बात बिल्कुल नहीं पसंद आई कुछ समय बाद नीता ने शिव सेना से हाथ मिलाया और उनके साथ मिलकर एक कॉर्पुरेटर बन गए अश्विन अपनी बीवी को एक आमसी हाउस वाइफ से इतने बड़े गैंक्स्टर में तबदील होते देखकर काफी ज़्यादा परिशान हो गया और इस वज़ा से अश्विन और नीता के बीच भी एक बहुत गहरी दरार आ गया इसके बाद नीता को अपने पती यानी की अश्विन के ओडर पर मरवा दिया गया जहां इसके बाद नीता ने अपनी जान तो गवा दी लेकिन आज भी नीता एक ऐसी गैंक्स्टर के नाम से जानी जाती है जिसको किसी का डर नहीं था तो क्या लगता है आपको क्या KGF चैप्टर 3 में भी हमें कुछ ऐसी ही कहानी देखने को मिल सकती है अंडर वोल्ड एक ऐसी दुनिया है जहां पर अपना नाम बनाना कोई भी आसान काम नहीं है लेकिन अगर आपके अंदर इतना जजबा है कि आप अपने और अपने गैंक के सभी साथियों का ख्याल रख सकते हैं और साथी में अपना डर अपने आसपास के सभी लोगों में बरकरार रख सकते हैं तो आपसे बड़ा गैंक्स्टर कोई नहीं बन सकता क्यों तो हमने काफी ज्यादा कम ही लेडी गैंक्स्टर के बारे में सुना है वही लेडी गैंक्स्टर अक्सर किसी न किसी बड़े डॉन या फिर किसी बड़े गैंक्स्टर की कोई रिष्टेदार होती है जिसने मुश्किलों के समय में अपने गैंक की रखवाली करने के लिए अंडर वर्ल्ड का सहारा लिया लेकिन शिल्पा जावेरी के साथ कुछ ऐसा नहीं हुआ शिल्पा जावेरी एक ऐसी गैंक्सर थी जो अपनी मर्जी से अंडर वर्ल्ड का हिस्सा बनी और जिसने ये साबित कर दिखाया कि वो अपने गैंग के सभी मेंबर्स के लिए ही नहीं बलकि एक से बढ़कर एक बड़े टॉन के लिए हमेशा तैयार है और उनकी हर तना से मदद कर सकती है जी हाँ शिल्पा खुंकार गैंकसर समद खान की काफी अच्छी दोस्त हुआ करती थी यूँ तो शिल्पा किस-किस जुर्म के पीछे थी ये आज तक पता नहीं चला लेकिन ये बात सब जानते थी कि जब भी उनकी किसी दोस्ती या किसी भी साथी को किसी तरह की मदद की जर से मशूर दास्ता है जब उन्होंने अपने ही दोस्त समद खान के लिए एक ऐसा जोखें उठाया जहां वो पुलिस की आँखों के सामने से इतने बड़े डॉन को फरार कर ले गई हुआ ये कि समद खान काफी समय से पुलिस की पकड़ में था और जब उसको रिहा किया गया तो शिल्पा ने उसे कार में बढ़ा कर फरार कर दिया कहानी में ट्विस्ट अब आता है जब ये पता चलता है कि दरसल समद खान जब रिहा हुआ तो पुलिस उसे एक दूसरे मामले के लिए अरेस्ट करने के लिए तयार थी और उसे फिर से जेल भेजने की फिराक में थी रिहाई के वक्त जब शिल्पा ने अपनी गाड़ी में उसे बिठाया तो रोड के दूसरी तरफ पुलिस उस पर नजर गड़ाए बैठी थी लेकिन उतने में शिल्पा ने तेजर अफ़तार कार ने एंट्री और समद को लेकर फुर हो गई समद खान एक ऐसा गैंक्सर था जो की मशूर डॉन करीम लाला का भतीजा था ऐसे में शिल्पा जावेरी के करीम लाला के साथ भी काफी अच्छे तालुक रखती थी कुछ समद खान की गोली मार कर हत्या कर दी गई लेकिन शिल्पा जावेरी का नाम आज भी लोग इस कहानी के लिए जानते हैं क्या व्यू यू खिस का रवब चाशन avoकते हैं रहा ह露ा है, आप ए्यावेरीется लावेरी के लो नाम आप पिẫn झाल झाल